हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. So आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपनी यूनिट नाइन, और यूनिट नाइन में हम देखेंगे एरिया, DEFERENTIAL EQUATION, साथ में देखेंगे बच्चों मैट्रिक्स एंड DETERMINANT। ठीक है, इन चारों चैप्टर्स के क्वेश्चंस इस यूनिट में लिए गए हैं। काफ़ी बड़ी यूनिट है तो, और क्योंकि काफ़ी सारे चैप्टर्स है इसके अंदर और काफ़ी सारे क्वेश्चंस है पिछले पाँच साल में आए हुए 2016 से 20 के बीच। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं वन बाय वन सारे क्वेश्चंस। सो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, देखिए, the total number of distinct x belong to real number. ठीक है ना, एक्स कैसा होना चाहिए आपका, रियल नंबर होना चाहिए बच्चों। एक सेकंड, अगला क्वेश्चन आ गया, पहले ही दूसरा क्वेश्चन। ये कह रहे हैं कि पहले क्वेश्चन को सॉल्व ही मत कीजिए, हम ऐसा नहीं होने देंगे। ठीक है, सॉल्व जरूर करेंगे। देखिए बच्चों, the total number of distinct x belong to real number, ठीक है, for which this will be ten. देखिए आपको ये DETERMINANT टेन दे रखी है, तो आपको बताना है कि इसके टोटल कितने सॉल्यूशंस होंगे। देखिए बच्चों, सबसे पहले तो ये वाला जो कॉलम है इसके अंदर दो दो टर्म्स का एडिशन है, तो इसमें DETERMINANT की प्रॉपर्टी लगाते हैं और इसको दो पार्ट्स में ब्रेक कर लेते हैं, x two x three x, यहाँ बचेगा बच्चों x square four x nine x square, ये एज इट इज रहेगा वन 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 प्लस दूसरी DETERMINANT, दूसरी DETERMINANT बच्चों पहली दो रो तो सेम ही रहेगी, x two x three x, साथ में एक्स स्क्वायर फोर एक्स और आपका नाइन एक्स स्क्वायर। लेकिन अगली टर्म आ जाएगी बच्चों आपकी x cube eight x cube और ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब। अब एक काम करते हैं, देखो दोनों DETERMINANTS में बच्चों हर कॉलम से जो भी कॉमन आ रहा है उसको तो कॉमन ले लेते हैं, और कॉमन लेने के बाद में हम लगा देते हैं सबके अंदर C two minus C one, ठीक है ना, सी टू के अंदर लगा देते हैं C two minus C one और सी थ्री में लगा देते हैं C three minus C two, ठीक है ना, दोनों DETERMINANT के अंदर। तो देखिए यहाँ से x common x square common, तो यहाँ से तो आ जाएगा बच्चों एक्स क्यूब कॉमन, ये एज इट इज रहेगा डेटा, इसमें कोई चेंज नहीं होगा। यहाँ बच्चे का देखो एक्स स्क्वायर कॉमन आने के बाद में यहाँ पर भी फोर एक्स स्क्वायर है बच्चों, यहाँ पर भी कितना है आपके पास में, इसमें बच्चों फोर एक्स स्क्वायर होगा यहाँ पर ना, ये थोड़ा सा गलत प्रिंटिंग हो गई है, फोर एक्स स्क्वायर होगा सब जगह पे, ठीक है। तो यहाँ से भी एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, तो ये है आपके पास में वन टू थ्री, यहाँ पर है आपके सामने वन फोर नाइन, लेकिन हमने क्या कर दिया C two minus C one लगा दिया, सो वन माइनस वन कितना हो जाएगा बच्चों जीरो, फोर माइनस टू कितना हो गया टू, और नाइन माइनस थ्री हो गया सिक्स। यहाँ पर बच्चों जीरो, यहाँ पर कितना आएगा बच्चों one minus four that is minus three, और one minus nine that is minus eight.
ठीक है, ये हो गई अपने पास में पहली DETERMINANT। ऐसे ही बच्चों दूसरी के अंदर देखिए, पहली रो से x, x square, x cube, total बच्चों x की पावर सिक्स कॉमन आ जाएगा यहाँ से, और यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा अगेन पहली row as it is one two three zero two, और यहाँ पर कितना आ जाएगा आपके सामने सिक्स। लेकिन देखो बच्चों यहाँ पर आएगा zero, eight minus four four और twenty seven minus nine eighteen. तो ये हो जाएगी बच्चों आपकी सेकंड DETERMINANT। अब देखिए बच्चों ये सॉल्व हो जाएगी आपके पास में, इस रो के करस्पॉन्डिंग ये छूट जाएगा, इधर से ये डेटा छूट जाएगा। तो यहाँ पर कितना आएगा देखो माइनस सिक्सटीन और प्लस एटीन, ये बनेगा बच्चों टू एक्स क्यूब। कितना आएगा टू एक्स क्यूब, ठीक है ना, minus sixteen plus eighteen that is plus two. यहाँ से आएगा बच्चों thirty six minus twenty four, thirty six eighteen into two thirty six minus twenty four, so that will be equal to twelve, ठीक है। और साथ में कितना है बच्चों x की power six will be equal to zero. देखिए बच्चों यहाँ से x क्यूब कॉमन आ जाएगा और x क्यूब कॉमन लेने के बाद में पीछे बचेगा आपके पास में कितना, टू भी कॉमन ले लीजिए, तो ये बनेगा one minus six x cube. तो इससे एक सॉल्यूशन आएगा आपका that is x equal to zero. So x equal to zero इसका एक सॉल्यूशन है। अच्छा बच्चों इक्वल टू में आपको कितना दिया हुआ है, टेन दिया हुआ है, ठीक है ना, DETERMINANT के इक्वल टू में कितना दिया हुआ है, टेन दिया गया है, ठीक है, तो जीरो नहीं होगा, ठीक है, इसको अपने को सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे, सबको टू से डिवाइड कर दो, राइट हैंड साइड में ले आओ, तो ये बनेगा देखो सिक्स सिक्स, हाँ सिक्स, ठीक है ना, टू से डिवाइड कर देंगे सिक्स, एक्स की power six minus two, two नहीं टू कट जाएगा, that is x cube and plus ten will be equal to zero, ठीक है ना। यही डेटा आएगा हमारे पास, एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। देखो यहाँ से वन टू थ्री, यहाँ से कितना आ जाएगा आपके पास one minus two zero, one minus one zero, four minus two two और nine minus three six, one minus one zero, one minus four minus three और यहाँ से आपके पास one minus nine minus eight, तो minus eight into two minus sixteen plus six into three eighteen, that is two x cube. यहाँ से आएगा आपका thirty six minus twenty four that is twelve x to the power six. तो ये आपके पास में डेटा आ जाएगा बिल्कुल six x to the power six और ये इधर आकर के माइनस का हो जाएगा और साथ में बच्चों यहाँ पर कितना आ जाएगा eighteen into two thirty, eighteen thirty six minus, ये बच्चों प्लस का आएगा ना, ये प्लस का आएगा तो ये इधर आकर के माइनस का ten will be equal to zero, ठीक है ना, ये डेटा आ जाएगा। अब देखो बच्चों इसके अंदर फैक्टर करते हैं, माइनस सिक्सटी के दो ऐसे फैक्टर कीजिए जिससे आपके सामने कितना आ जाए, आपके सामने आ, क्योंकि यहाँ पर सिक्स है और यहाँ पर आपके पास में वन और यहाँ पर फाइव है बच्चों, यहाँ पर कितना है फाइव, तो इसके फैक्टर हो जाएंगे आपके पास, क्योंकि टू का डिवाइड हमने सब में किया है, तो इसके फैक्टर आ जाएंगे six into five thirty, thirty के सिक्स और फाइव, तो ये आ जाएगा बच्चों six x to the power six, साथ में आएगा सिक्स एक्स क्यूब, minus five x cube minus five बराबर जीरो। तो कितना आएगा देखो, यहाँ से आएगा सिक्स एक्स क्यूब कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ बचेगा आपके पास में सिक्स एक्स क्यूब पूरा कॉमन आ जाएगा, तो simple x cube plus one बचेगा बच्चों। और यहाँ से आपके पास में माइनस का क्या कॉमन आ जाएगा, फाइव कॉमन आ जाएगा, so x cube plus one बराबर जीरो। तो देखिए बच्चों दो सॉल्यूशन आएंगे आपके पास, एक तो एक्स क्यूब प्लस वन बराबर जीरो, सो एक्स क्यूब बराबर माइनस वन, इसका भी एक रियल सॉल्यूशन होगा, और दूसरा एक्स क्यूब बराबर फाइव बाई सिक्स, इसका भी एक रियल सॉल्यूशन होगा। आप सबको पता होगा अगर ये क्यूबिक इक्वेशन होती है सिर्फ एक्स क्यूब, ठीक है, तो यहाँ से सिर्फ एक ही रियल सॉल्यूशन आते हैं, बाकी दो आपके पास में कैसे होते हैं, इमेजिनरी सॉल्यूशन। तो आपको इसके अंदर यही पूछा है कि x की कितनी रियल वैल्यूज पॉसिबल होगी, तो x की दो रियल वैल्यूज इसके अंदर आपकी आएगी। क्लियर है? फिर आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखो that is question number two. ये भी देखिए बच्चों आपका DETERMINANT से है, मैट्रिक्स से है ये वाला क्वेश्चन। इसमें देखिए आपको क्या दिया गया, एक मैट्रिक्स दी गई है P, ठीक है, और एक मैट्रिक्स Q दी हुई है जिसके एलिमेंट्स Q I J है और इसका ऑर्डर थ्री है। I भी एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स है जिसका ऑर्डर थ्री है। इसके अलावा बच्चों आपको दे रखा है P fifty minus Q बराबर I, ठीक है, और Q के ये कुछ एलिमेंट्स है जो आपको निकालने हैं, Q three one, Q three two and Q two one. देखिए बच्चों कैसे करते हैं ऐसे क्वेश्चंस को। ऐसे क्वेश्चंस के लिए बच्चों आपको जब भी P fifty, P hundred निकालना होता है, हम क्या करते हैं, P स्क्वायर P क्यूब निकाल के देखते हैं और उससे हमें एक हिंट मिलता है और उस हिंट के थ्रू हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए बच्चों P स्क्वायर निकालते हैं, इसको इसी के साथ गुणा करते हैं। देखो कितना आएगा, one zero zero four one zero sixteen four one. देखिए कितना आएगा, वन इंटू वन आएगा बच्चों वन, ठीक है। उसके बाद सब जीरो के साथ मल्टीप्लाई होगा, सो वन। इसके बाद बच्चों सेकंड रो को इधर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, फर्स्ट रो को इसी के साथ, तो पहला जीरो फिर बाकी दोनों भी जीरो, सो जीरो जीरो। फिर बच्चों फोर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, पहली रो को देखो four into one four, one into four four, eight, तो यहाँ पर आ जाएगा एट, तीसरी टर्म हो जाएगी जीरो। फिर डिवाइड करते हैं बच्चों अगली सेकंड रो को सेकंड के साथ, तो पहली टर्म जीरो, दूसरी वन के साथ वन, वन आ जाएगा और फिर जीरो आएगा। इस बार करते हैं देखो थर्ड रो को पहले कॉलम के साथ sixteen plus sixteen plus sixteen, तो बच्चों ये आएगा थ्री इंटू सिक्सटीन, ठीक है ना, इसको ऐसे लिखो थ्री इंटू सिक्सटीन। यहाँ से बच्चों फिर से आएगा देखो सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो के साथ तो जीरो, फिर फोर को वन के साथ फोर, फिर वन को फोर के साथ फोर, तो वापस आएगा एट और फिर आएगा बच्चों जीरो।
इससे बच्चों में थोड़ा बहुत आइडिया लग रहा है कि ये नंबर इसका डबल हो रहा है, ठीक है ना, ये फोर का डबल हो रहा है एट, और ये ऐसा लग रहा है ट्रिपल हो रहा है, बट सिर्फ इससे आप ये नहीं कह सकते हो कि ट्रिपल होगा, ठीक है ना। कम से कम आपको दो बार निकाल के देखना है। इसको आप वापस मल्टीप्लाई कीजिए किसके साथ, तो वन जीरो जीरो और साथ में है आपके सामने फोर वन जीरो और इसके साथ में है आपके सामने सिक्सटीन फोर वन। एक बार इसको और मल्टीप्लाई कीजिए, उसके बाद हम अपना कंक्लूजन निकालेंगे। अब की बार बच्चों इसको इसके साथ में मल्टीप्लाइकेशन करोगे तो आपको मिलेगा पी क्यूब, ठीक है। ये है बच्चों आपका पी स्क्वायर, अभी अभी हमने कैलकुलेट किया, और ये पी, तो कितना आएगा पी क्यूब। आइए देखते हैं कितना आएगा। देखिए देखो मल्टीप्लाई करते हैं, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, देखो वन इंटू वन वन, बाकी दोनों पार्ट जीरो, तो ये वन। फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम, तो फर्स्ट जीरो के साथ मल्टीप्लाई होगा, बाकी दोनों जीरो है तो ये जीरो आएगा। सिमिलरली ये भी जीरो आ जाएगा। अब देखो बच्चों second row first column, eight into one will be eight, one into four will be four और zero will into sixteen will be zero, so eight plus four twelve आएगा। तो ये तो बच्चों हमारा सही था, यहाँ पर डबल हुआ था, अब की बार ट्रिपल हो गया, पहले फोर इंटू टू था, अब फोर इंटू थ्री आ गया। अगली टर्म की तरफ बात करते हैं, सेकंड रो सेकंड कॉलम, पहली term zero, one into four four, zero into one, one into one one और जीरो इंटू फोर वापिस जीरो, तो ये बच्चों अगेन वन आएगा। सिमिलरली चेक कर लीजिए जीरो आएगा। ये वाला डेटा बड़ा इंपॉर्टेंट है बच्चों, देखो थ्री इंटू सिक्सटीन पहली term, eight into four thirty two, ठीक है, और उसके बाद में यहाँ पर वन था बच्चों, ठीक है, वन इंटू सिक्सटीन सिक्सटीन, तो देखो बच्चों sixteen into three, eight into four होगा बच्चों थर्टी टू, टू इंटू सिक्सटीन, तो three into sixteen, two into sixteen और लास्ट वाला सिक्सटीन, तो इस बार बच्चों ये आएगा सिक्स इंटू सिक्सटीन। ये बच्चों कैलकुलेट कर लीजिए, ट्वेल्व आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, जीरो नहीं वन आ जाएगा, ठीक है ना, कॉलम में सारे वन आएंगे, ये आएगा। अब देखो बच्चों आप एक कॉन्क्लूजन निकाल सकते हो यहाँ से, ठीक है ना। पहले बार में जैसे पी से पी स्क्वायर किया तो ये डबल हुआ था, ऐसे ही बच्चों पी की पावर फिफ्टी जब निकालोगे तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये आपके पास में फिफ्टी से मल्टीप्लाई हो जाएगा, फिफ्टी इंटू फोर, ये जीरो रहेगा, जीरो वन जीरो वन, ठीक है। सिमिलरली ये डेटा भी बचा बच्चों आपका पचास का चार से मल्टीप्लाई हो जाएगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है आपके पास में वो यही है बच्चों, इसके अंदर आपको दिमाग लगाना है। देखो वहां केवल सिक्सटीन था, यहाँ पर थ्री इंटू सिक्सटीन, यहाँ पर सिक्स इंटू सिक्सटीन। अगर बच्चों फिर भी कंफ्यूजन है तो एक बार और निकाल के देख लीजिए पी की पावर फोर, उसमें आएगा टेन इंटू सिक्सटीन। तो एक्चुअली ये हो क्या रहा है यहाँ पर, इस ये टर्म आ रही है बच्चों सिक्सटीन के साथ में आ रहा है one plus two plus three plus four up to fifty. देखो बच्चों पहली बार में सिर्फ एक था, दूसरी बार में था एक प्लस दो तीन आया था, फिर एक प्लस दो प्लस तीन छह आया था, अगली बार में एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार दस आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका इसका कॉन्क्लूजन निकलेगा और यही आपका सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है बच्चों। क्लियर है?
अब देखो बच्चों आपको Q31 निकालना है। देखो Q31 को अगर आप यहाँ से देखोगे तो Q बराबर कितना होगा बच्चों, P की पावर 50 माइनस आई, ठीक है। तो I के अंदर देखो बच्चों थ्री टू वाला डेटा तो जीरो होता है, I में यहाँ तो जीरो होता है, ठीक है। तो P में से जीरो सब्ट्रैक्ट होगा, तो जो आपके पास में इस P की पावर 50 में होगा ना, वही बच्चों आपका Q31 होगा। तो यही है आपके पास में क्या, Q31, ठीक है ना, Q31 यही है आपके पास। Q32 बच्चों इसका अगला डेटा, इसमें भी बच्चों आई के अंदर ये टर्म भी जीरो होती है, तो Q32 आपके पास में यही डेटा होगा, कौन सा, 50 इंटू फोर। Q21 बच्चों Q21 यही डेटा होगा, क्योंकि आई के अंदर कितना होगा, जीरो होगा, तो तीनों में से जीरो सब्ट्रैक्ट होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये Q31, ये Q32 और ये है बच्चों आपका Q21। इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, आइए देखते हैं कितना आएगा। यहाँ पर 16, ये बच्चों देखो इसका सम निकालोगे तो आएगा 50 इंटू फिफ्टी वन और by two plus Q three two कितना आया था बच्चों, पचास इंटू चार और डिवाइड बाई ये भी आएगा बच्चों फिफ्टी इंटू फोर। ध्यान से देखो बच्चों 50 भी कट रहा है और 4 भी कट रहा है। पहले तो 50 को काट दीजिए सब जगह से, 50 कैंसिल आउट हो गया और साथ में ही आपका 4 भी कट जाएगा, यहाँ से 4 से 4 चला गया, यहाँ से 4 चला जाएगा। इसके बाद में देखो बच्चों एक 2 भी यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, 2 4 इंटू ए टू, तो 51 into two that is one zero two और प्लस 1 और डिवाइड बाई 1, तो फाइनली आपका आंसर आएगा that is 103, ठीक है। और यही आपका आंसर है। और 103 आपका कौन सा ऑप्शन है बच्चों, बी ऑप्शन है, ठीक है। तो इसमें जो मेन मोटिव था, मेन जो काम था आपका, वो पी स्क्वायर और पी क्यूब निकालना था, और उसी से आपको आपका आंसर इजीली पता चल रहा है और वहां से आप आसानी से देख सकते हो कि आपका आंसर क्या आने वाला है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला question, that is question number 3। देखिए बच्चों ये क्वेश्चन एरिया से है आपका। अभी तक एक क्वेश्चन आपका DETERMINANT से आ चुका है, एक क्वेश्चन मैट्रिक्स से, अब आपके तीसरे टॉपिक एरिया से अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना है बच्चों, y will be greater than और equal to root x plus three का मॉड, ठीक है ना, x plus three का मॉड लेकर उसका रूट लेना है बच्चों। Five y will be less than और equal to x plus nine, that will be equal to less than और इक्वल टू फिफ्टीन। और बच्चों आपको देखना है कि इससे बाउंडेड एरिया कितना होगा। देखिए बच्चों आप सबने एक चीज पढ़ी होगी कि शिफ्टिंग से कभी भी एरिया चेंज नहीं होता है। जैसे अगर प्लेन के अंदर एक सर्कल है आपका यहाँ पर, ठीक है, अगर आप उस सर्कल को उठा करके यहाँ बीच में ले आओगे तो उसका एरिया उतना ही रहेगा, उसका एरिया चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पर भी देखो बच्चों पहला काम हम ये करते हैं, एक्स प्लस थ्री ओरिजिन को शिफ्ट कर लेते हैं और इसको रिप्लेस कर देते हैं कैपिटल एक्स से। तो x प्लस थ्री की जगह सब जगह पे कैपिटल एक्स पुट कर दोगे तो आपकी इक्वेशन हो जाएगी बच्चों y will be greater than और equal to mod x ठीक है। और दूसरी इक्वेशन हो जाएगी फाइव वाई से बड़ा हो जाएगा आपका x प्लस थ्री को कैपिटल एक्स लिखा तो ये बन जाएगा बच्चों x प्लस सिक्स और will be less than equal to fifteen, ठीक है। अब देखो बच्चों इससे बाउंडेड एरिया निकालना है, तो देखो बच्चों ये वाला जो कर्व है आपके पास में, इस पे मॉड लगा हुआ है, ध्यान से देखिएगा ना, तो मॉड लगाया हुआ है तो y square will be greater than और इक्वल टू मॉड एक्स आएगा। अब देखिए बच्चों चेक करें तो इसका जो ग्राफ बनेंगे इसमें दोनों ग्राफ्स बनेंगे और रूट लगा हुआ है तो सिर्फ ऊपर वाला पार्ट लेना है हमें, ठीक है। ग्राफ बड़ा ही ध्यान से बनाइएगा बच्चों, क्योंकि ग्राफ ही इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। एक तो आपका इस तरीके से जाएगा वाई स्क्वायर बराबर प्लस एक्स और वाई स्क्वायर बराबर माइनस एक्स आपका इधर से जाएगा, और आपको सिर्फ ऊपर वाला पार्ट लेना है क्योंकि रूट लगा हुआ है एक्स के ऊपर। अगर रूट नहीं होता तो फिर ग्राफ आपका नीचे भी आ जाता। दूसरा बच्चों इस लाइन की बात करें तो ये लाइन देखो कहाँ पे कट कर रही है बच्चों, ये लाइन कट कर रही है आपकी एक्स एक्सिस को, जब y zero होगा तो माइनस सिक्स पर, मीन्स इधर कहीं पर पीछे कट करेगी। इसके बाद में यहाँ से जब आप इस लाइन को ड्रॉ करोगे तो वो इस तरीके से आएगी बच्चों, इसको कट करके ऐसे आगे की तरफ चली जाएगी, ठीक है। एक आपके पास में है, आपके पास में x बराबर कितना, माइनस का x plus six will be less than और equal to fifteen, means x will be less than और इक्वल टू प्लस नाइन, ठीक है। तो उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि हमारा एरिया आएगा कौन सा यहाँ से, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों कि कौन सा एरिया आने वाला है यहाँ पर। देखिए बच्चों कैसे चेक करते हैं कि ये कौन सा एरिया आएगा, क्योंकि यहाँ पर आपके पास में इनइक्वलिटीज दी हुई है, तो एक बहुत ही आसान सा तरीका होता है इनको चेक करने का। एक कोई भी पॉइंट ले लीजिए और देखिए कि वो पॉइंट उसको सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि सबसे पहले वाई स्क्वायर बराबर एक्स, ठीक है, तो मैं ये इस वाले पॉइंट को चेक कर लेता हूं सबके अंदर ये वन कॉमा जीरो, अगर ये सेटिस्फाई कर रहा है तब तो पैराबोला का ये इसके पास वाला जो रीजन होगा, ठीक है ना, वही होगा, और अगर ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो पैराबोला का ऑपोजिट रीजन होगा। बच्चों वन कॉमा जीरो जब यहाँ पुट करेंगे तो पहली बार में आएगा zero will be greater than और इक्वल टू वन, तो ये इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा, इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा मीन्स पैराबोला के ये इधर वाला जो रीजन है ये नहीं होगा, ये नहीं होगा मीन्स इसके बाहर वाला रीजन होगा। ऐसे ही बच्चों इस लाइन के लिए अगर चेक करोगे, ठीक है, तो लाइन के अंदर जब पुट करोगे वन कॉमा जीरो तो जीरो यहाँ पर आ जाएगा, तो ये बन जाएगा जीरो, वाई की वैल्यू जीरो, एक्स की value one will be less than और इक्वल टू सेवन। ये बच्चों सेटिस्फाई कर गया, देखो जीरो सात से छोटा होता है, ठीक है, और जीरो सात से छोटा होता है मीन्स लाइन के नीचे वाला पार्ट है, पैराबोला के बाहर वाला पार्ट था। ऐसे इसमें भी चेक करोगे इसमें भी बाहर वाला आएगा, तो बच्चों आपका इन तीनों से जो बाउंडेड एरिया होगा ना वो सिर्फ यही होगा।
ठीक है, ये हमने देख लिया कि हमारा बाउंडेड एरिया कौन सा होगा। अब बच्चों हमें इसके अंदर क्या करना है, हमें इसमें इसके अंदर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए, क्योंकि एरिया निकालने के लिए हमें इनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने जरूरी है। तो सबसे पहले आपको वाई स्क्वायर बराबर माइनस एक्स, इसके साथ में भी लाइन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, और इधर वाली पैराबोला है इसके साथ में भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, आपको ये दोनों पॉइंट चाहिए होंगे, ये भी चाहिए होगा और ये भी चाहिए होगा। ये तो आपको पता है बच्चों y बराबर जीरो है, बट ये क्या होगा, ये क्या होगा, इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए। जैसे एक इक्वेशन बच्चों मैं सॉल्व करके बता रहा हूं, एक आप लोग कर लीजिएगा। कैसे सॉल्व करना है, जैसे y square बराबर माइनस एक्स के साथ में सॉल्व कीजिए, तो y square बराबर माइनस एक्स के साथ में लाइन की इक्वेशन को, तो उसमें x की जगह पे पुट कर दीजिए बच्चों फाइव वाई माइनस सिक्स, तो ये आ जाएगा y square बराबर x की जगह पर माइनस का फाइव वाई और माइनस सिक्स हो जाएगा प्लस सिक्स, तो ये बनेगा बच्चों y square plus five y minus six. इसके फैक्टर आएंगे y plus six into y minus one बराबर जीरो। तो देखिए बच्चों y की दो वैल्यूज आ रही है, एक वन और दूसरी माइनस सिक्स, लेकिन हमें दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर y positive होगा ऊपर, तो इसके साथ में y की वैल्यू वन आ जाएगी। ऐसे बच्चों जब दूसरे वाले को सॉल्व करोगे तो वहां से आपको y की वैल्यू टू मिल जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया आपके पास में पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। इसके बाद में बच्चों एरिया निकालने का एक तरीका होता है जो बहुत ही Best तरीका है आपका एरिया कैलकुलेट करने का। उसमें आपको कौन सा एरिया ऐड करना है, कौन सा सब्ट्रैक्ट करना है, उसके बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, या तो आप upper curve minus lower curve का कॉन्सेप्ट लगा सकते हो, या आप राइट माइनस लेफ्ट का कॉन्सेप्ट लगा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए क्योंकि हमने y की वैल्यूज निकाली है तो हम राइट माइनस लेफ्ट का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। देखिए ये जो सेक्शन आ रहा है इसके अंदर ये वाला जो कर्व है ना, ये पूरा का पूरा राइट के अंदर है, ठीक है ना, और ये जीरो से टू तक पूरा राइट में है। तो जीरो से टू तक तो बच्चों आपको कौन सा एरिया निकालना है, जीरो से टू तक आपको इस पैराबोला के द्वारा जो एरिया आ रहा है वो निकालना है। और ये है पैराबोला कौन सा था, y square equal to x, ठीक है ना, ये पॉजिटिव वाला था। तो यहाँ से x की वैल्यू यहाँ पुट करनी है क्योंकि y की लिमिट है, तो x की वैल्यू हो जाएगी बच्चों y square into d y, ठीक है। फिर माइनस, ठीक है, राइट माइनस लेफ्ट करना है बच्चों। ध्यान से देखिए ये कर्व आपका लेफ्ट हैंड साइड में है, लेकिन ये कर्व कहां तक जा रहा है, सिर्फ वन तक जा रहा है। तो जीरो से लेकर के वन तक बच्चों आपको कौन सा कर्व लेना है, ये वाला। ये कर्व था आपका x बराबर minus y square, minus x बराबर वाई स्क्वायर। वैसे ऐसा समीकरण थी, लेकिन कर्व की बात करोगे तो वाई स्क्वायर बराबर माइनस एक्स, एक्स की वैल्यू निकालोगे तो माइनस वाई स्क्वायर, तो ये भी हो जाएगा बच्चों plus y square into d y, ठीक है ना। एक्स की वैल्यू माइनस वाई स्क्वायर हम सब्ट्रैक्ट कर रहे थे, लेकिन माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। इसके बाद में देखो बच्चों ये कर्व भी पूरा पहले वाले के कंपेरेटिव में लेफ्ट के अंदर है, ठीक है। तो वन से लेकर के दो तक क्या कर दीजिए, लाइन वाला जो कर्व है उसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, और लाइन वाला कर्व आएगा बच्चों कितना, x बराबर ये वाला कर्व है ना, ओरिजिनल कर्व मत लेना क्योंकि हमने इसको शिफ्ट कर दिया था। तो x बराबर कितना आ जाएगा बच्चों हमारे पास, फाइव वाई माइनस सिक्स।
इन सबको आप इंटीग्रेट करके इसमें लिमिट पुट कर दीजिए, आपका एकदम बिल्कुल सही आंसर आएगा। देखो y क्यूब अपॉन थ्री, ठीक है ना, टू पुट करेंगे, y क्यूब बाई थ्री के अंदर जीरो से टू पुट करना है, फिर वापस y क्यूब अपॉन थ्री के अंदर जीरो से वन पुट करना है बच्चों, जीरो से वन, फिर minus five y square by two minus six y, इसमें एक से दो तक की लिमिट आपको पुट करनी है। आइए पुट करते हैं। देखो टू पुट करोगे तो आएगा eight by three, zero put करोगे तो जीरो हो जाएगा बच्चों, वन पुट करोगे तो one by three, again zero put करोगे तो जीरो हो जाएगा, माइनस देखो यहाँ पर टू पुट करोगे तो कितना आएगा बच्चों, फोर, फोर से एक टू कट जाएगा, सो फाइव इंटू टू टेन, और यहाँ पर टू पुट करोगे तो आ जाएगा बच्चों माइनस का ट्वेल्व, फिर आएगा बच्चों प्लस साइन, वन पुट करोगे ये माइनस माइनस कैसा हो जाएगा प्लस, वन पुट करोगे तो आएगा बच्चों फाइव बाई टू, और साथ में यहाँ पर वन पुट करोगे तो आ जाएगा माइनस सिक्स। इन सबको कैलकुलेट कर लीजिए, देखिए कितना आएगा, eight plus one nine, nine by three three, plus two five, ठीक है ना, और इधर कितना है माइनस सिक्स, तो ऑल ओवर आपके पास में बचेगा बच्चों five by two minus one, that will be equal to three by two, ठीक है, और यही आपका आंसर होगा। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों हमारा, थर्ड ऑप्शन, जो कि सही आंसर है। क्लियर है। फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखिए कौन सा है हमारा, question number four. Question number four में देखिए हमें क्या करना है। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर देखिए बच्चों आपको एक DEFFERENTIAL EQUATION दी गई है। देखिए आपके पास में चार चैप्टर थे और पहले चार क्वेश्चन ही आपके लगातार चार अलग अलग टॉपिक से आ चुके हैं, और इसी तरीके से बच्चों आपको आपके हर क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए कितना आ रहा है, देखिए a solution of the curve of the DEFFERENTIAL EQUATION this, ठीक है ना। तो पहले तो बच्चों आपको इस DEFFERENTIAL EQUATION को सॉल्व ही करना है, पहला मोटिव तो आपका यही होना चाहिए। If x will be greater than zero passes through the point one comma three, अगर x पॉजिटिव है और अगर आपका कर्व वन कॉमा थ्री से पास कर रहा है, then the solution of the curve, तो इसके साथ में आपको सॉल्यूशन बताना है कर्व का कि क्या क्या आने वाला है। चलिए बच्चों देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले देखो बच्चों इसके अंदर x square plus four x plus four, ये तीन टर्म है और इन तीनों टर्म को देख करके देखिए हमें लग रहा है कि ये x प्लस दो का होल स्क्वायर होगा। लग क्या रहा है, होगा ही x प्लस दो का होल स्क्वायर। बाकी जो रिमेनिंग दो टर्म है देखिए बच्चों वहां से y कॉमन आ गया, so y into x plus two, ठीक है, into d y by d x, ठीक है ना, पूरे के साथ में कितना है d y by d x. एक काम करते हैं dy को इधर लेते हैं और इसको उधर ले जाते हैं, that will be equal to y square into d x.
अब देखो बच्चों ध्यान से, x plus two का whole square y into x plus two into d y बराबर y square into d x. देखिए बच्चों इस क्वेश्चन को करने के बहुत सारे तरीके हैं, DIFFERENTIAL EQUATION हम काफी सारे मेथड्स पढ़ते हैं। एक तरीका आप इसमें x plus two को t मान लो तो dx dt आ जाएगा, उसके बाद में ये होमोजीनियस इक्वेशन बन जाएगी, उससे सॉल्व कर लीजिए। एक बहुत ही शानदार सा Best तरीका होता है जिसको हम बोलते हैं एग्जैक्ट DIFFERENTIAL EQUATION। देखिए क्या होता है वो, उसको अप्लाई करने से आपका एक ही लाइन में आंसर आ जाएगा। ध्यान से देखिए बच्चों, उसके अंदर क्या करना होता है, एक साइड dy और एक साइड dx की टर्म लेते हैं बच्चों। तो एक काम करते हैं, देखो y x और 2 और इधर y square, ठीक है ना, इन दोनों का कॉम्बिनेशन को एक साइड में ले लेते हैं और इसको हम राइट हैंड साइड में ले जाते हैं। तो इधर बनेगा बच्चों x plus two का whole square into d y बराबर इधर आ जाएगा देखो y square D x. अच्छा, हम इसी को इधर क्यों लाए, अभी उसका भी मोटिव बताता हूँ, उसको क्यों नहीं लेके आए, y into x plus two into d y. देखिए बच्चों इसको जैसे इधर लेके आओगे एक टर्म को तो माइनस साइन आएगा और माइनस साइन के अंदर एक स्क्वायर वाली टर्म आती है, आप सबको पता होगा, ठीक है, और वो स्क्वायर वाली टर्म हमें इधर प्रेजेंट थी x plus two का होल स्क्वायर, इसीलिए हम इस टर्म को इधर लेके आए हैं, ठीक है। अब देखिए बच्चों इस x plus two के होल स्क्वायर से इसको डिवाइड कर देते हैं और इधर y से डिवाइड कर देते हैं। ये y से इधर डिवाइड क्यों किया ये भी अभी देखो मैं बताता हूँ। इधर बनेगा y dx और साथ में बनेगा बच्चों माइनस का x plus two into d y और divide by x plus two का होल स्क्वायर। देखिए बच्चों अगर आप y से डिवाइड उधर नहीं करते, क्योंकि उधर dy है, उधर आप कितना भी y भेज दो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, बट अगर आप y से डिवाइड नहीं करते तो यहाँ y square होता और y square का डिफरेंशिएशन 2y होता, जबकि हमें यहाँ पर 2y नहीं दिया हुआ था, ठीक, y तो दिया हुआ था लेकिन 2 नहीं दिया हुआ था, तो हमने एक y से उधर डिवाइड कर दिया। अब देखो बच्चों y का डिफरेंशिएशन dy और x plus two का डिफरेंशिएशन dx। तो ये बच्चों देखो डिफरेंशिएशन है आपका, किसका डिफरेंशिएशन है, ऊपर तो है, पहले तो है x plus two का डिफरेंशिएशन और उसके बाद है y का डिफरेंशिएशन। तो एक काम करते हैं बच्चों, इसको प्लस, इसको माइनस और इसको माइनस कर देते हैं। क्यों? क्योंकि हमें नीचे वाले का स्क्वायर नीचे होता है, तो पहले देखिए अब y का डिफरेंशिएशन हो जाएगा, फिर x plus two का डिफरेंशिएशन हो जाएगा। तो इधर तो एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन बन गया और उसको आप आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो। तो देखिए बच्चों उधर से आएगा माइनस का लॉग y बराबर, ये है आपके पास में एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन किसका, y upon x plus two का, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट करोगे तो फिर वापस यही आ जाएगा माइनस का लॉग y बराबर y divide by x plus two, ठीक है, प्लस सी, एक कांस्टेंट भी आएगा c। इसके लिए देखिए बच्चों आपको दिया गया है कि आपका जो कर्व है वो कहाँ से पास कर रहा है, वन कॉमा थ्री से पास कर रहा है, तो इसको वन कॉमा थ्री पुट कर दीजिए। देखो y की वैल्यू थ्री पुट करोगे तो ये बन जाएगा लॉग थ्री ठीक है। इधर y की value three divide by three put करोगे तो ये कितना आ जाएगा, वन और प्लस सी, ऐसा आ जाएगा, ठीक है ना। Y की वैल्यू थ्री और x की वैल्यू वन, तो वन प्लस टू थ्री, तो ये आ जाएगा वन, तो c की वैल्यू आ जाएगी माइनस का लॉग थ्री माइनस वन, ठीक है। तो यहाँ से c बराबर आ जाएगा बच्चों आपका माइनस का log three minus one, minus sign को ऊपर ले जाएंगे तो थ्री की पावर माइनस वन, ठीक है। और या ये कहें कि वन को क्या लिख सकते हो, log e to the base e, ठीक है। तो माइनस साइन कॉमन लोगे तो c बराबर आ जाएगा बच्चों यहाँ से माइनस का लॉग थ्री बाई ई और उसको लिख दीजिए फिर लॉग ई अपॉन थ्री, ठीक है। अच्छा लॉग थ्री इंटू ई, ठीक है ना, क्योंकि दोनों सेम साइन के हैं ना, so one upon three e, ठीक है। थ्री ई ऊपर आ जाएगा, फिर log three plus log e वापस वो आ जाएगा log one upon three e, तो c की वैल्यू कितनी है, आप माइनस का लॉग थ्री ई भी लिख सकते हो। तो यहाँ से देखिए आपकी कर्व की इक्वेशन आ गई माइनस का लॉग y बराबर y upon x plus two और माइनस का लॉग थ्री ई, ठीक है ना, ये इक्वेशन आ चुकी है। अब देखिए बच्चों आप इस इक्वेशन को आपको इनके साथ में सॉल्व करके देखना है कि किसके साथ सॉल्यूशन आएगा और किसके साथ सॉल्यूशन नहीं आएगा, तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो। y की जगह वैल्यू पुट करोगे x प्लस टू, तो देखो बच्चों x प्लस टू से x प्लस टू कट जाएगा और ये बन जाएगा आपका माइनस का लॉग x प्लस टू बराबर माइनस का लॉग थ्री ई और साथ में आएगा बच्चों यहाँ से कितना, प्लस का वन, ठीक है। y की जगह क्या पुट किया हमने, x प्लस टू, तो ये कितना हो जाएगा वन। इसको सॉल्व किया बच्चों वापस वही वो कट गया, तो यहाँ से x प्लस टू बराबर आ जाएगा आपके पास में थ्री, तो x बराबर वन। तो ये बिल्कुल सही है पहला ऑप्शन आपके पास में, y बराबर x प्लस टू के साथ में एग्जैक्टली एक पॉइंट आपका सॉल्यूशन का आएगा। ऐसे ही बच्चों आप बाकियों को चेक कर लीजिए, ठीक है ना, सारे ऑप्शन हो जाएंगे आसानी से। Y बराबर x प्लस टू है एग्जैक्टली एट टू पॉइंट्स, तो इसमें जब पुट करोगे x प्लस टू का होल स्क्वायर, ग्राफिकल मेथड से देखोगे तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा, ठीक है। इसका भी कोई नहीं आएगा, इसका भी कोई नहीं आएगा, इसका भी कोई नहीं आएगा, लेकिन इसमें दिया यही है कि डज नॉट इंटरसेक्ट y बराबर x प्लस थ्री का होल स्क्वायर, तो बिल्कुल सही है कि इसको इसके बाद किसी के साथ में सॉल्यूशन नहीं आएगा, सिर्फ पहले वाले के साथ में ही आपके पास में एग्जैक्टली एक पॉइंट इसका सॉल्यूशन आने वाला है। क्लियर है? चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए क्या है, देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या दिया है, देखो हमें अगेन देखिए मैट्रिक्स और DETERMINANT का बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन, ठीक है। इसके अंदर आपको कुछ डेटा दिए गए हैं और उसके थ्रू इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखिए कैसे अप्रोच करेंगे। सबसे पहले तो देखिए बच्चों आपको इसके अंदर एक मैट्रिक्स Q दी हुई है, that is Q I J, ठीक है। पी क्यू बराबर दे रखा है बच्चों आपको K I K belong to real number, ठीक है। इसके अंदर आपको कुछ डेटा दिए गए हैं, क्यू टू थ्री दे रखा है बच्चों माइनस का के बाई एट और DETERMINANT ऑफ क्यू दे रखा है आपको के स्क्वायर बाई टू, ठीक है।
तो देखिए बच्चों कैसे निकालेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम एक काम करते हैं बच्चों कि हमें DETERMINANT ऑफ P की वैल्यू की जरूरत पड़ेगी काफी सारी जगह पे, तो वो वैल्यू निकाल लेते हैं हम और देखते हैं कि कितना आएगा। क्यों? क्यों DETERMINANT ऑफ Q की भी जरूरत पड़ेगी, ये हमें यहाँ पर दे रखी है, तो उसको भी सॉल्व करने में वो काम में आएगा। तो DETERMINANT ऑफ P निकाल लेते हैं, कितना आएगा। देखो DETERMINANT ऑफ P बराबर आएगा बच्चों थ्री, ये जीरो हो जाएगा, plus five alpha plus one minus minus plus one, ये और ये, ये जीरो हो जाएगा, माइनस थ्री अल्फा, और उसके बाद में आएगा बच्चों माइनस का टू, ये और ये कैंसिल आउट, माइनस का दस, ठीक है ना, माइनस का दस और ये कितना हो जाएगा जीरो। तो कितना आ रहा है देखो fifteen minus three that is twelve alpha और प्लस बीस। ये है बच्चों DETERMINANT ऑफ P की वैल्यू, ठीक है ना, जो काम में आएगी अपने काफी अच्छे से। इसके बाद देखो बच्चों यहाँ पर एक दे रखा है पी क्यू बराबर के आई, तो इससे अगर हम एक कॉन्क्लूजन निकालें, देखो DETERMINANT of P into DETERMINANT of Q बराबर कितना आ जाएगा। इसका जब DETERMINANT निकालोगे तो बच्चों के क्यूब आएगा। आप सबको पता होगा कि जब DETERMINANT वैल्यू निकालते हो आइडेंटिटी मैट्रिक्स का, तो हर रो के अंदर के मल्टीप्लीकेशन है, तो वो के क्यूब आएगा। DETERMINANT ऑफ Q दे रखा है बच्चों आपको K square by two, DETERMINANT of P है बच्चों ये। तो देखिए यहाँ से आपको एक रिजल्ट मिल रहा है और वो रिजल्ट देखते हैं, देखो क्या आएगा। यहाँ पुट करते हैं, देखो DETERMINANT ऑफ P कितना है ट्वेल्व अल्फा प्लस ट्वेंटी, और साथ में देखो बच्चों आपको क्या दे रखा है ट्वेल्व अल्फा प्लस ट्वेंटी के साथ में DETERMINANT ऑफ Q, इसकी वैल्यू आपको दे रखी है के स्क्वायर बाई टू, और बराबर के अंदर कितना है आपके सामने के क्यूब। टू से डिवाइड कर दो बच्चों तो यह आएगा सिक्स अल्फा प्लस टेन बराबर के। ये बहुत ही एक बढ़िया इक्वेशन है बच्चों जो आपको आगे क्वेश्चन सॉल्व करने में काम में आने वाली है, ठीक है। सिक्स अल्फा प्लस टेन की जो वैल्यू होगी वो के के बराबर होगी। अब बच्चों आप पहला ऑप्शन तो चेक कर सकते हो, अल्फा की वैल्यू जीरो और के की वैल्यू एट, तो बच्चों अल्फा जब जीरो पुट करोगे तो के इक्वल टू एट इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, मतलब पहला ऑप्शन तो आपका गलत है, ठीक है। लेकिन बाकी क्वेश्चनों को करने के लिए आपको इस डेटा का भी यूज करना है। क्यू टू थ्री बराबर माइनस के बाई एट। देखिए बच्चों क्यू टू थ्री अगर मैं यहां से देखूं तो क्यू बराबर कितना हो जाएगा, इसको पी इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो P inverse into identity matrix into K. इसका क्या मतलब हुआ कि क्यू टू थ्री मेरे पास में क्या होगा, क्यू टू थ्री का मतलब समझे बच्चों, सेकेंड रो थर्ड कॉलम का एलिमेंट। तो आपको क्या करना है बच्चों, इस वाले का एडजॉइंट निकालना है, क्योंकि इसका जो एडजॉइंट होता है जो यहाँ पर पी थ्री टू का, वो उसमें क्या आएगा क्यू टू थ्री आएगा। और इसके एडजॉइंट की वैल्यू क्या होगी बच्चों, ये इसको और इसको छोड़ेंगे तो इधर से आएगा थ्री अल्फा प्लस फोर, कितना आएगा थ्री अल्फा प्लस फोर।
और साथ में बच्चों इसके अंदर एक माइनस साइन भी आएगा, तो आप सबको पता होगा sign plus minus plus minus plus minus plus minus, तो एक माइनस साइन भी आएगा और इसका एडजॉइंट आ जाएगा बच्चों ये, तो ये आ जाएगा थ्री अल्फा प्लस फोर, ठीक है। इसको डिवाइड भी करना है बच्चों, क्योंकि पी इनवर्स निकाल रहे हैं हम ना, पी इनवर्स से निकलेगा वो, तो इसको जब डिवाइड करोगे तो आपको कितना मिलेगा, किससे, DETERMINANT ऑफ पी से, DETERMINANT ऑफ पी से आपको डिवाइड करोगे तो मिलेगा ट्वेल्व अल्फा प्लस ट्वेंटी, ठीक है। और साथ में बच्चों इसमें के भी मल्टीप्लीकेशन में दे रखा है के, ठीक है, क्योंकि ये के आपके पास में हर डेटा के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसके बाद में इसकी वैल्यू दे रखी है बच्चों आपको कितनी, माइनस का के अपॉन एट, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये यहाँ से कट जाएगा, इसमें चार से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये टू टाइम, चार से ये थ्री टाइम और ये फाइव टाइम, माइनस से माइनस कट जाएगा, प्लस, तो देखो टू उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, six alpha plus four into two eight और इक्वल टू में आ जाएगा मेरे पास थ्री अल्फा प्लस फाइव। तो यहाँ से देखो थ्री अल्फा की वैल्यू आ गई मेरे पास कितनी बच्चों, माइनस थ्री, तो अल्फा की वैल्यू आने वाली है मेरी माइनस एक। अल्फा की वैल्यू बच्चों माइनस वन जब आप यहाँ पे पुट करोगे इस वाली इक्वेशन के अंदर, तो के की वैल्यू आ जाएगी बच्चों आपके सामने फोर, ठीक है ना, माइनस सिक्स प्लस टेन, के की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर। तो अल्फा की वैल्यू माइनस वन और के की वैल्यू फोर, देखिए बच्चों इसको सेटिस्फाई कर रही है, ठीक है ना, माइनस चार और के की वैल्यू प्लस फोर पुट करोगे तो माइनस चार, माइनस आठ प्लस आठ बराबर जीरो। तो ऑप्शन बी बच्चों आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है। ऐसे ही बच्चों आप ऑप्शन सी और ऑप्शन डी को अगर कैलकुलेट करोगे तो ये भी बच्चों आसानी से आ जाएगा। DETERMINANT ऑफ पी की वैल्यू अब आप निकाल सकते हो क्योंकि आपको अल्फा की वैल्यू पता है माइनस वन, तो DETERMINANT ऑफ पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी twenty minus twelve that will be equal to eight, ठीक है ना, टू की पावर थ्री है value of DETERMINANT of P, और DETERMINANT ऑफ क्यू की वैल्यू बच्चों आप निकाल सकते हो क्योंकि के की वैल्यू आ चुकी है four, sixteen by two, so DETERMINANT of Q की वैल्यू भी कितनी है बच्चों एट, ठीक है। तो यहां से आप इन ऑप्शंस को बड़े ही आसानी के साथ में देख सकते हैं कि इसका आंसर ये आने वाला है या नहीं। तो यहाँ पर आपको देखो क्या करना है, DETERMINANT of P into DETERMINANT of adjoint of Q, तो ये कितना आएगा बच्चों, इसके DETERMINANT की प्रॉपर्टी लगाएंगे, so that is DETERMINANT of P into DETERMINANT of Q का होल स्क्वायर, क्योंकि एडजॉइंट की प्रॉपर्टी क्या होती है, DETERMINANT ऑफ क्यू की power n minus one, n की value three, so three minus one two. देखो बच्चों ये टू की पावर थ्री और ये भी टू की पावर थ्री, सो टू की पावर थ्री की पावर टू, टू की पावर सिक्स इंटू टू की पावर थ्री, टू की पावर नाइन, तो ये ऑप्शन भी बच्चों बिल्कुल सही ऑप्शन है आपका। सिमिलरली बच्चों इसको भी चेक करो, इसका आंसर भी टू की पावर नाइन ही आएगा, तो ये ऑप्शन बच्चों आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्लियर है? तो इस तरीके से बच्चों हम अपने हर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्लियर है? चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे। तो चलिए बच्चों बात करते हैं अगले क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। और क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है देखिए, हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें दिया है If a lambda mu सभी रियल नंबर्स है और consider the system of linear equation. देखिए ये क्वेश्चन तो बच्चों आपके नाइन टेंथ लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है, बस एडवांस में पूछ लिया गया है कि आपको पीछे के कॉन्सेप्ट्स भी आते हैं या नहीं आते, और वैसे आप DETERMINANT की हेल्प भी चाहो तो यूज कर सकते हो, बट उसकी जरूरत नहीं कि एकदम सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगता है इसके बीच में कि दो लाइंस के कब आपके पास में इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे, कब आपके सामने यूनिक सॉल्यूशन होंगे और कब दो लाइंस आपकी पैरेलल होती है, ठीक है। नाइन टेंथ में पढ़ते हैं हम सभी बच्चे, ठीक है, तो वही कॉन्सेप्ट बच्चों देखो उसी के थ्रू हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। देखिए बच्चों अगर इसका यूनिक सॉल्यूशन आएगा तो क्या कंडीशन करते थे हम लोग, x के जो कोएफिशिएंट्स है आपके पास में a upon three that will be not equal to आपके पास में होना चाहिए दो बटे माइनस दो, दो से दो कट जाएगा बच्चों, तो a की वैल्यू माइनस तीन नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। ये किसके लिए है, यूनिक सॉल्यूशन के लिए। यूनिक सॉल्यूशन के लिए क्या होगा, a की वैल्यू माइनस थ्री नहीं होगी। तो देखिए आपको यूनिक सॉल्यूशन वाला ऑप्शन दिया है, ये आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है कि अगर a will be not equal to minus three then the system has a unique solution for all values of lambda. उस केस में चाहे लैम्डा कुछ भी होगा, अगर ये कंडीशन आपके पास में नॉट करेक्ट हो गई, ठीक है, चाहे लैम्डा और म्यू बराबर हो जाए, चाहे नॉन नॉट बराबर आए, चाहे कुछ भी आ जाए, आपका ये इसका हमेशा सिस्टम का कैसा रहेगा, एक यूनिक सॉल्यूशन रहेगा, क्योंकि यूनिक सॉल्यूशन के लिए सिर्फ यही कंडीशन होती है। So for all values of lambda, ठीक, एंड म्यू, ठीक है ना, लैम्डा और म्यू की सभी वैल्यूज के लिए इसका क्या रहेगा बच्चों, हमेशा यूनिक सॉल्यूशन। क्लियर है। बात करते हैं बच्चों इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन की और नो सॉल्यूशन की। बच्चों नो सॉल्यूशन या इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए क्या करना होता है, तो सबसे पहले बात करते हैं, देखो इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए, तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए कंडीशन क्या होती थी, इन तीनों का जो आपके पास में रेशियो होता था a upon three will be equal to two upon minus two will be equal to lambda upon mu, ये सब बराबर होने चाहिए थे। सब बराबर होगा ये कट जाएगा बच्चों, तो यहाँ से एक तो a की वैल्यू माइनस थ्री आएगी और साथ में ये माइनस वन है, so lambda will be equal to minus mu, so lambda plus mu बराबर जीरो। और ये किस चीज की कंडीशन होगी बच्चों आपकी, ये होगी इनफाइनाइट सॉल्यूशन की कंडीशन। सो चलिए बात करते हैं, देखिए इनफाइनाइट वाले में यही दिया है क्या, देखो इनफाइनाइट वाले ऑप्शन में दिया है कि अगर लैम्डा प्लस म्यू जीरो है then the system has infinite many solution for a equal to minus three. तो बिल्कुल सही बात है बच्चों, लैम्डा प्लस म्यू जीरो होना चाहिए और साथ में a की वैल्यू माइनस थ्री होनी चाहिए। अगर ये दोनों चीजें सही है तो आपके सामने इस सिस्टम का क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन।
ठीक है। सिमिलरली बच्चों आप तीसरी कंडीशन लगाएंगे नो सॉल्यूशन वाली, तो यहाँ पर नॉट इक्वल टू आ जाएगा, तो यहाँ पर नॉट इक्वल टू आ जाएगा, लेकिन ए की वैल्यू अभी भी माइनस थ्री होगी। तो lambda plus mu not equal to zero, then the system has no solution for a equal to minus three. तो ये ऑप्शन भी बच्चों आपका बिल्कुल सही हो गया। तो ये तो आपको अगर टेंथ क्लास में आपने एक टॉपिक थोड़ा सा ध्यान से पढ़ा होगा तो सभी बच्चों ने ये क्वेश्चन बिल्कुल एकदम सही किया होगा। क्लियर है? आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना है हमें। इसमें दे रखा है बच्चों आपको for a real number a if the system of a linear equation has infinite many solution then one plus a plus a square कितना होगा। तो देखिए बच्चों इसको करने के लिए सबसे तो इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए इसका जो DETERMINANT वैल्यू है वो आपका क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखते हैं कितना आएगा। ए वन ए, यहाँ पर दे रखा है ए स्क्वायर ए वन, इसको सॉल्व करते हैं, देखिए बच्चों कितना आएगा। देखिए सबसे पहले आएगा हमारे पास में वन वन माइनस ए स्क्वायर, उसके बाद आएगा माइनस का ए, ये ये हट जाएगा, ए माइनस ए क्यूब, इसी के साथ में आएगा बच्चों आपके पास में लास्ट टर्म ए स्क्वायर, ये और ये हट जाएगा, a square minus a square, और ये क्या होना चाहिए जीरो। तो ये तो खुद ही जीरो हो गया, a square minus a square. यहां से आएगा one minus a square minus a square plus a की पावर फोर बराबर जीरो। तो ये बनेगा बच्चों ए स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर बराबर जीरो। और ए स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर जीरो कब होगा, जब ए स्क्वायर वन होगा, और ए स्क्वायर वन होगा ए इक्वल टू वन और माइनस वन पर। अब देखिए बच्चों ए की दो वैल्यूज आ रही है और हमसे पूछा गया है कि इस एक्सप्रेशन की क्या वैल्यू होगी। तो देखिए बच्चों एग्जाम में जब ऐसा क्वेश्चन आता है तो उसके दो सॉल्यूशन नहीं हो सकते, उसका एक ही आंसर होगा, क्योंकि नंबर ऑफ सॉल्यूशंस आपसे नहीं पूछे गए हैं। तो फिर इसका मतलब ये हुआ इसमें से किसी एक वैल्यू पर कुछ गड़बड़ हो रही है। तो चलिए हम चेक करते हैं। पहले मान लेते हैं कि ए की वैल्यू वन है, तो इस जगह पर जब वन पुट करोगे तो आपकी इक्वेशन ऐसी बनेगी बच्चों, x plus y plus z बराबर वन, पहली इक्वेशन, ठीक है ना, इन सब जगह पे वन पुट कर दीजिए। दूसरी इक्वेशन बनेगी आपके पास again x plus y plus z बराबर माइनस वन, और फिर बन जाएगी x plus y plus z बराबर वन। ये कब है, जब ए की वैल्यू कैसी होगी मेरे पास वन। और बच्चों ध्यान से देखिए तो इस इक्वेशन का और इस इक्वेशन का नो सॉल्यूशन होगा, इसका और इसका क्या होगा, नो सॉल्यूशन। क्यों? क्योंकि ये दो पैरेलल प्लेन है। आप सबको पता होगा कोई भी दो पैरेलल प्लेन जब भी आपस के अंदर इस तरीके से होते हैं तो उसके अंदर क्या होता है आपके पास में नो सॉल्यूशन। और तीसरा वाला प्लेन पहले वाले का आइडेंटिकल है, ठीक है ना, वो इन दोनों को भी नहीं कट कर सकता। वैसे अपने को तो तीनों के आपको इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन चाहिए थे, तो इन दोनों का आपस में कोई इंटरसेक्शन पॉइंट नहीं होगा, इसका मतलब इसमें नो सॉल्यूशन हो जाएगा। तो ए इक्वल टू वन, इसलिए हमारा आंसर नहीं होगा।
A equal to minus one जब यहाँ पुट करोगे तो आपके पास में जो प्लेन्स आएंगे, ठीक है, उसका इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन आ जाएगा। तो इसके अंदर ए की वैल्यू माइनस वन पुट कर दीजिए, so one minus one plus minus one का होल स्क्वायर, ये कट जाएगा और वन बच्चों आपका आंसर आ जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका कितना होगा बच्चों, जीरो वन। क्लियर है? एक बढ़िया सा क्वेश्चन था, बोल सिंपल सा था, ठीक है, बट लास्ट में एक छोटी सी आपको चीज पर ध्यान देना था, और एडवांस में देखिए आपको हर क्वेश्चन के लिए आपको हर क्वेश्चन पे अच्छे से ध्यान देना पड़ता है। आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर एट, और क्वेश्चन नंबर एट में देखिए हमें क्या करना है। क्वेश्चन नंबर एट में दिया आपको which of the following is not a square of three into three matrix with real entries, ठीक है ना। इसका क्या मतलब हुआ देखो बच्चों, ये जो मैट्रिक्सेस दी हुई है ना, ये किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर है। क्या है? किसी मैट्रिक्स का स्क्वायर है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास में कोई मैट्रिक्स ए है जिसके अंदर कुछ एंट्रीज है, ठीक है, और इस ए का जब मैं स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास में ये मैट्रिक्सेज आ रही है जो आपको ऑप्शंस में दी गई है। बच्चों इसके अंदर ऐसा जरूरी नहीं है कि आपके पास में कि ये सारे डेटा ही डायगोनल डेटा ही होंगे, दूसरे डेटा से भी आपके पास में ये एलिमेंट्स जीरो हो सकते हैं, अपर वाले और लोअर वाले, ठीक है, इसलिए आपको सिर्फ डायगोनल वाले नहीं लेने हैं, ठीक है। तो फिर हम कैसे करें बच्चों, तो देखिए हम इसमें कॉन्सेप्ट लगाते हैं। देखिए अगर ये ए स्क्वायर मैट्रिक्स है, ठीक है, और ए के आपके पास में एंट्रीज कैसी है बच्चों, रियल है, विथ रियल एंट्रीज, ठीक है ना। Which of the following is are is are not the square of a three into three matrix with real entries, means अगर इसकी रियल एंट्रीज है बच्चों, ठीक है, तो जब आप इस मैट्रिक्स का स्क्वायर करोगे तो रियल नंबर को मल्टीप्लाई करने से रियल ही नंबर आएंगे सब जगह पे, और बिल्कुल हमें देखिए ए स्क्वायर में सब जगह पे रियल एंट्रीज ही दी गई है, ठीक है। और देखिए ए स्क्वायर है आपके पास में, ठीक है, तो अगर आप उसके DETERMINANT की बात करें, ठीक है, अगर इस मैट्रिक्स का मैं DETERMINANT निकाल लूं, ठीक है, तो क्योंकि ये ए स्क्वायर है बच्चों, ठीक है, और ए स्क्वायर है तो आप सबको DETERMINANT की प्रॉपर्टी पता होगी कि ये मॉड ए का DETERMINANT ऑफ ए का स्क्वायर भी हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया कि जो ए स्क्वायर जो आएगा आपके सामने वो कैसा आना चाहिए बच्चों, रियल आना चाहिए, क्योंकि ये एक DETERMINANT ऑफ ए का स्क्वायर है। जो भी आपके पास में DETERMINANT ए के जो डेटा होंगे ना उसका स्क्वायर बनेगा यहाँ पर, ठीक है, और अगर उसका स्क्वायर बन रहा है इसका मतलब ये हुआ कि ए स्क्वायर की वैल्यू कैसी होनी चाहिए बच्चों, पॉजिटिव होनी चाहिए। और ये सब की सब ए स्क्वायर है बच्चों, अगर आप इस DETERMINANT की वैल्यू निकालोगे तो माइनस वन आएगी, इसकी वैल्यू वन आएगी, इसकी वैल्यू भी वन आएगी और इसकी वैल्यू भी माइनस वन आएगी। क्यों?
निकाल के देख लीजिए DETERMINANT को, डायगोनल मैट्रिक्स है तो DETERMINANT वैल्यू डायगोनल का मल्टीप्लीकेशन ही होता है। और बच्चों हमें पता है कि इसका मैट्रिक्स का स्क्वायर कैसा आना चाहिए, पॉजिटिव आना चाहिए, क्योंकि इसके कोएफिशिएंट्स कैसे हैं, रियल। देखो अगर इसके कोएफिशिएंट्स इमेजिनरी होते हैं तब तो ये आपके पास में नेगेटिव भी आ सकता है, बट क्योंकि आपको रियल एंट्रीज दी गई है तो आपको रियल ही माननी है। इसका मतलब ये हो गया कि आपके पास में पहला और चौथा ऑप्शन गलत ऑप्शन है, और आपसे गलत ऑप्शन ही पूछा गया है बच्चों, ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन में, which of the following is the not the square of this matrix, तो कौन सा गलत ऑप्शन है वही आपको सिलेक्ट करने हैं। तो ऑप्शन ए आपका गलत होगा और ऑप्शन डी भी बच्चों आपका कैसा हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्लियर है? फिर चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, और क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए हमें क्या दिया है। ये है बच्चों फिर से देखिए आपका एरिया से रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है। If the line x equal to a divides the area of the region x square y और x के बीच का, और x की वैल्यू जीरो से वन के बीच। देखिए बच्चों y बराबर x क्यूब का ग्राफ ऐसा होगा और y बराबर x का ग्राफ ऐसा होगा जीरो से वन के बीच में। कहां पर? जीरो से वन के बीच में। बस हमें इसी ग्राफ से मीनिंग है। इनसे बाउंडेड एरिया y के तो नीचे का, x क्यूब के आपके पास में कैसा, ऊपर का, और जिसको पता नहीं चल रहा है अगेन वन कॉमा जीरो इसमें पुट कीजिए तो वन is less than और इक्वल टू जीरो, इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा, वन जीरो से छोटा नहीं होता है, मतलब इसका ऑपोजिट वाला पार्ट, तो x क्यूब के तो उधर वाला, और लाइन को सेटिस्फाई कर जाएगा। देखो one comma zero, zero will be less than equal to one, तो लाइन के नीचे वाला, ठीक है। तो बच्चों ये जो एरिया है आपके पास में, एक कोई लाइन है आपकी x इक्वल टू अल्फा, जो इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रही है, ठीक है ना। ये मिड पॉइंट नहीं है इसका, ठीक है, ये एक ऐसी लाइन है जिसे ये दोनों एरिया आपके इक्वल पार्ट में डिवाइड हो रहे हैं। तो बच्चों एक्चुअली आपको करना क्या है, जीरो से वन वही काम देखो बच्चों, upper curve minus lower curve, अब ऊपर लाइन है और नीचे क्यूबिक इक्वेशन है, into d x will be equal to zero से वन नहीं, जीरो से अल्फा तक, और ये एरिया बराबर है अल्फा से वन तक, again upper curve x minus x cube into d x. इसको सॉल्व कर लीजिए, देखिए बच्चों कितना आएगा, x कितना आ जाएगा, x square by two minus x to the power four divide by four, और इसमें वैल्यूज पुट कर दीजिए जीरो से लेकर के अल्फा तक, बराबर यहां पर जैसे ही करेंगे देखो बच्चों कितना आएगा, x square by two minus x to the power four divide by four, और इसमें वैल्यूज पुट कर दीजिए वन से लेकर के अल्फा तक। देखिए कितना आ रहा है, अल्फा स्क्वायर बाई टू, इसको टू से मल्टीप्लाई भी कर दे ताकि फोर कट जाएगा, माइनस अल्फा की पावर फोर, फोर नीचे से हटा देंगे, बराबर वन पुट करोगे तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, टू माइनस वन, फिर माइनस अल्फा स्क्वायर टू से मल्टीप्लाई कर देंगे टू अल्फा स्क्वायर, और ये बन जाएगा प्लस अल्फा की पावर फोर, ठीक है ना। प्लस ही बनेगा, नहीं प्लस नहीं बनेगा। देखो बच्चों यहाँ पर वन पुट करोगे तो पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर एक माइनस साइन आएगा, ठीक है, और इसमें अल्फा पुट करोगे तो माइनस टू अल्फा स्क्वायर, और फिर एक माइनस साइन आएगा, हाँ तो सही है अल्फा की पावर फोर, ठीक है ना। इस सारे डेटा को राइट हैंड साइड में ले आओ तो देखो ये बन जाएगा टू टाइम अल्फा की power four minus four alpha square और प्लस वन बराबर जीरो। एक तो बच्चों ये रिलेशन मिलेगा आपका इससे, ठीक है ना। ऐसा ऑप्शन कौन सा दिया है, ऐसा ऑप्शन दिया है बच्चों आपको बी। अच्छा बच्चों इसमें अल्फा की जगह पे ए लिया हुआ है, तो जब आप ए लोगे तो अल्फा की जगह पे ए आ जाएगा, ठीक है ना। मैंने यहाँ पर अल्फा ले लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, जहां पर भी आपके पास में ए है, ठीक है ना, ऑप्शन के अंदर वो सब जगह पे लास्ट में आप अल्फा को ए से रिप्लेस कर दो तो आपका बी ऑप्शन बच्चों क्या आ जाएगा, सही आ जाएगा। साथ में बच्चों आपको ये भी पता करना है कि ए की वैल्यू कहाँ पे लाई करेगी, तो उस वो कैसे चेक करेंगे, तो उसको सॉल्व नहीं करना है बच्चों। देखो इसको एक फंक्शन मान लीजिए, एफ ऑफ अल्फा बराबर टू अल्फा की power four minus four alpha square plus one. देखो अगर ये फंक्शन है तो इसकी वैल्यू अब इन तीनों पॉइंट्स पर निकालते हैं। देखो अपने को वन बाई टू दिया है ना नीचे ऑप्शन में, तो एक तो एफ ऑफ जीरो निकालते हैं, एक f of one by two निकालते हैं, और एक आप निकाल लेते हैं कितनी, वन पे। इससे अपने को आइडिया लग जाएगा कि कहाँ पे लाई करेगा हमारा अल्फा या ए, जो भी हम कह रहे हैं वो कहाँ पे होगा। बच्चों जीरो पर वैल्यू आएगी one, one by two put करोगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ से आएगा वन बाई एट, और वन पुट करोगे तो बच्चों ये आएगा माइनस वन। इसे कैसे पता चल रहा है, इसे देखो बच्चों ऐसे पता चल रहा है आपको, ठीक है ना। जीरो पर वैल्यू कितनी आ रही है, पॉजिटिव, वन बाई टू पर भी वैल्यू पॉजिटिव, और वन पर वैल्यू कहाँ आ रही है, नीचे नेगेटिव। तो सिंपल सी बात है कि ग्राफ चाहे जैसे भी घूमेगा इसके बीच में तो एक बार जरूर कट करेगा, तो अल्फा का एक रूट तो आपका वन बाई टू से वन के बीच जरूर आएगा, तो आपका ऑप्शन ए ही सही होगा, क्योंकि एक ही पॉइंट है जहां पर ये आपके पास में दो इक्वल एरिया में डिवाइड कर रहा है। क्लियर? तो जो आपका आंसर आएगा वो कहां से कहां आएगा, वन बाई टू के वन से बीच में। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों यहाँ पर सही है, और बाकी के दो ऑप्शन बच्चों आपके क्या है, गलत ऑप्शन है। क्लियर है? आगे चलते देखिए अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखो क्या है। अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर टेन। इसमें देखिए क्या पूछा है आपसे। इसमें बोला है कि बच्चों how many three into three matrices M with entries from zero one and two are there for which the sum of the diagonal entries of M T into M is five. देखो बच्चों how many three into three matrices M with entries from zero one two are there for which the sum of the diagonal entries of M T into M is five. देखिए बच्चों जब भी आप कोई भी दो मैट्रिक्सेज को मल्टीप्लाई करके देखोगे, देखो How many three into three matrix M with the diagonal M और एम ट्रांसपोज, ठीक है ना, इन दोनों को ही मल्टीप्लाई करना है। देखो बच्चों जैसे आपने इधर लिया A B C D E F और जी एच आई, ठीक है, ऐसे इधर आएगा इसका ट्रांसपोज ए बी सी, इधर आएगा आपके पास में डी ई एफ और जी एच आई। तो इसके अंदर सिर्फ डायगोनल एलिमेंट्स निकाल लीजिए। तो देखिए पहली रो पहले कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगा तो पहला डायगोनल एलिमेंट आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस पहली रो पहला column B square plus C square. फिर बच्चों second row second column D square plus E square plus F square, और थर्ड रो थर्ड कॉलम बच्चों G square plus H square plus I square, ठीक है। तो ये आपके पास में इसके डायगोनल के एलिमेंट्स बनेंगे। आपको क्या दिया गया है कि आपको एंट्रीज लेनी है जीरो एक और दो, मीन्स ये A B C D D E F G H I आपको क्या लेना है जीरो एक और दो में से, और इस तरीके से लेना है कि for which the sum of the diagonal entries of M T into M will be five. तो इन सब का जो सम है आपके पास में वो कितना होना चाहिए बच्चों, A square plus B square से लेकर के आई स्क्वायर तक, इन सब का सम कितना होना चाहिए, फाइव होना चाहिए। तो देखिए बच्चों ये सम सिर्फ दो ही तरीके से पांच पॉसिबल हो सकता है आपके सामने। एक तो इसमें से क्या हो जाए, एक नंबर तो चार हो जाए, एक नंबर एक हो जाए, एक नंबर एक हो जाए, तो चार प्लस एक पांच, और बाकी सात नंबर्स आपके पास में जीरो जीरो आ जाए सात बार। क्यों? क्योंकि पांच ही तो चाहिए अपने को, और लेना क्या है जीरो एक दो, A B C D E F G H I में से सबको क्या लेना है, एक को आपको जीरो लेना है या एक लेना है या दो लेना है, तो स्क्वायर कर उनका स्क्वायर भी करना है। तो बच्चों पांच एक ही तरीके से आ सकता है, एक तो चार और एक से आ सकता है, दो तरीके से आ सकता है। एक तो ये तरीका हो सकता है और दूसरा तरीका ये हो सकता है कि पांच बार वन वन आ जाए, one plus one plus one plus one plus one, five time तो ये आ जाए, और फाइव चार बार आपके पास में जीरो आ जाए, zero plus zero plus zero plus zero, ये कितनी बार आ जाए, चार बार, ठीक है। लेकिन देखो बच्चों ये काम कितनी बार कर सकते हैं, क्योंकि अपने पास नाइन ऑप्शन है ए से लेकर के आई तक। तो देखिए इसमें पीएनसी का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो ये जो नौ एलिमेंट है उसमें से कोई सा भी एक एलिमेंट आपका क्या हो सकता है, टू हो सकता है। तो नाइन में से एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, नाइन में से किसी एक अल्फाबेट को सिलेक्ट कर लीजिए और उसको टू दे दीजिए, ठीक है। ऐसे ही बच्चों पीछे आठ बचेंगे, उस आठ में से एक और सिलेक्ट कीजिए और उसको वन पकड़ा दीजिए, ठीक है ना। तो nine C one into eight C one, और फिर सात है, उन सातों को जीरो देना है, तो या एक सात में से सातों को सिलेक्ट कर लीजिए और सबको जीरो दे दीजिए, उसका एक ही तरीका रहेगा। तो ये काम हो सकता है बच्चों सेवेंटी टू वे से।
ठीक है ना, तीनों को मल्टीप्लाई करना है। अब की बार क्या करना है बच्चों, नौ एलिमेंट है उसमें से पांच को सिलेक्ट करके वन पकड़ाना है, तो पांच नौ में से पांच को सिलेक्ट करोगे तो आएगा नाइन सी फाइव। और अब आपके सामने कितने बचेंगे, आपके सामने चार बचेंगे। उन चार में से क्या करना है आपको, चारों को सिलेक्ट करना है और उन सबको जीरो पकड़ाना है, ठीक है। तो कितना आएगा देखो, नाइन सी फाइव जब आप कैलकुलेट करोगे तो ये आ जाएगा बच्चों आपका nine into eight into seven into six divide by twenty four. इसको इससे डिवाइड कर दीजिए, थ्री ये कैंसिल आउट हो जाएगा टू टाइम, तो कितना आएगा देखो nine seven into two fourteen, fourteen into nine that will be equal to one twenty six. इन दोनों को ऐड कर दीजिए तो आपका जो सही आंसर होगा वो कितना आ जाएगा वन नाइन्टी एट। तो फोर्थ ऑप्शन आपका सही होगा। क्लियर। तो चलिए बच्चों बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना है हमें। सबसे पहले तो आपको एक DEFFERENTIAL EQUATION दी गई है, अगेन इस DEFFERENTIAL EQUATION को सॉल्व करना है और सॉल्व करके फिर वही कांस्टेंट निकालना है और वाई टू फिफ्टी सिक्स मीन्स ये सारा काम हमें करना है। तो चलिए बात करते हैं कि कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो हमने इस DEFFERENTIAL EQUATION को लिखा dy बराबर, इसको नीचे ले आए सारे पार्ट्स को, तो ये बन जाएगा वन अपॉन पावर माइनस वन है सबसे पहले तो वही नीचे आ जाएगा, ये बनेगा आपके पास में four plus root over nine plus root over x, ये पहला फैक्टर है। इधर से एट नीचे आ जाएगा, इसके साथ में देखो बच्चों और भी टर्म आएगी, root over nine plus root x ये भी नीचे आ जाएगा, और साथ में बच्चों रूट एक्स भी नीचे आ जाएगा, और ऊपर है आपके पास में डी एक्स, ठीक है ना, डी वाई बराबर तीस। एक काम करते देखिए बच्चों इसको टी मान लेते हैं, ठीक है ना, ये जो नीचे वाला है, ठीक है ना, इसको टी मान लेते हैं। देखिए कितना आ रहा है हमारे पास, किसको टी माना हमने, देखो root over four plus nine plus root x बराबर टी। देखिए कितना आएगा। सबसे पहले देखिए बच्चों इस बाहर वाले रूट का डिफरेंशिएशन होगा तो ये आएगा one upon two time root over, ये फंक्शन पूरा का पूरा एज it is आ जाएगा four plus nine plus root x into, फिर बच्चों फोर का डिफरेंशिएशन जीरो और वापस रूट आ रहा है तो इसका डिफरेंशिएशन होगा one upon two into root over nine plus root x, फिर अगेन बच्चों इंटू नाइन का डिफरेंशिएशन जीरो, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन फिर आएगा बच्चों one upon two root x into d x बराबर डी टी। तो देख बच्चों ये तो पूरा का पूरा ही आ गया आपके पास, जो ये दे रखा था इधर राइट हैंड साइड में टू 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 तीन बार आ गया एट, ये पहली टर्म भी आ गई, दूसरी टर्म भी आ गई, तीसरी टर्म भी आ गई, तो राइट हैंड साइड तो पूरी ही की पूरी आपके पास में क्या बन गई, डी टी बन गई। तो ये हो गया आपके पास में डी वाई बराबर डी टी। इसको बच्चों आप आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो, वाई बराबर टी प्लस सी। वाई आपको y है, t की वैल्यू वापस पुट कर दो, t हमने किसको माना था, root over four plus nine plus root x और प्लस सी।
C निकालने के लिए देखिए बच्चों आपको क्या करना है, x को जीरो पुट करना है। X को जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, तो रूट नाइन होगा बच्चों आपके पास थ्री, और थ्री प्लस फोर कितना हो जाएगा रूट सेवन, और x इक्वल टू जीरो पर y की वैल्यू भी रूट सेवन है, ये भी रूट सेवन बन गया प्लस सी, तो c की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, जीरो आ गई। अब जो आपको y of two fifty six निकालना है, तो देखिए जब y of two fifty six निकालोगे तो इसके अंदर x को आपको बच्चों 256 पुट करना है, तो देखिए कितना आएगा, four plus root over nine, two fifty six का रूट होगा बच्चों सिक्सटीन, और c हम पहले निकाल चुके हैं दैट is zero. फिर से वापस देखा, four plus nine plus sixteen होगा बच्चों ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का रूट कितना हो जाएगा five, so four plus five nine, so finally आपके इस पर four five plus four nine, nine का रूट कितना आ जाएगा थ्री, और यही बच्चों आपका आंसर होगा। तो इतना बड़ा दिया है लेकिन आंसर छोटा सा आएगा, दैट is सी, ठीक है ना। इसका आंसर कितना आने वाला है, थ्री आने वाला है बच्चों। क्लियर। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा, अगला क्वेश्चन है बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। इसमें क्या पूछ करना है देखो हमें, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के अंदर देखिए आपको अगेन एक DEFFERENTIAL EQUATION ही दे रखी है, एफ डैश एक्स बराबर दिस, इसको आपको सॉल्व करना है। एफ ऑफ वन और जी ऑफ टू की वैल्यू वन दे रखी है, which of the following statement is true. फिर आपके जी वन और एफ ऑफ टू के अंदर एक इनइक्वलिटी स्टेब्लिश हो रही है, तो उसके बारे में बात करते हैं। पहले निकाल लेते हैं इसको, सॉल्व कर लेते हैं कितना आएगा। देखो बच्चों f dash x divide by e की पावर एफ एक्स को नीचे ले आइए तो ये बन जाएगा ई की पावर एफ एक्स बराबर राइट हैंड साइड में बच्चों जी डैश एक्स और ई की पावर माइनस जी एक्स, तो माइनस जी एक्स को नीचे ले आइए तो ये बन जाएगा e to the power plus g x into g dash x. बच्चों इसको करने के लिए हम क्या करते हैं, देखो एफ ऑफ एक्स को थोड़ी देर के लिए टी मान ले तो ये बन जाएगा देखो बच्चों d t, f of x को टी माना तो ये बन जाएगा e to the power minus t into d t. इसको अल्फा मान लें बच्चों तो ये e to the power minus alpha into d alpha, ठीक है ना। इसको तो हमने क्या माना टी, और इसको क्या मान लिया अल्फा मान लिया थोड़ी देर के लिए, ठीक है। अब बच्चों हम इसको आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हैं दोनों को, ये भी इंटीग्रेट हो जाएगा, ये भी इंटीग्रेट हो जाएगा। ई की पावर माइनस टी का इंटीग्रेशन कितना होगा बच्चों, यहाँ करते हैं देखो, माइनस ई की पावर माइनस टी बराबर ई की पावर माइनस अल्फा का माइनस ई की power minus alpha plus c. इस ई की पावर माइनस अल्फा को राइट हैंड साइड में ले आते हैं तो ये बनेगा बच्चों ई की पावर, ये माइनस माइनस इधर आके माइनस प्लस हो जाएगा, लेकिन ऊपर वाला माइनस ही रहेगा। अल्फा किसको माना था बच्चों जी एक्स को, और माइनस ई माइनस टी किसको माना था एफ ऑफ एक्स को, that will be equal to c.
अब देखिए बच्चों आपको दो वैल्यूज दी गई है, ये दोनों वैल्यूज इसमें पुट करते हैं और देखते हैं क्या आएगा। देखो बच्चों एफ ऑफ एक्स की वैल्यू एक बार वन पुट करें तो ये देखो जी ऑफ वन की वैल्यू नहीं पता तो इसको नीचे ले आते हैं, one upon e into g of one लिख देते हैं इसको, माइनस एफ ऑफ वन की वैल्यू वन दे रखी है बच्चों, तो यहाँ पर वन पुट करेंगे तो एफ ऑफ वन की वैल्यू वन हो जाएगी, तो ये हो जाएगा वन अपॉन ई बराबर c, that is equation number one. Similarly बच्चों हम एक्स की पे टू पुट करते हैं तो जी ऑफ टू की वैल्यू वन दे रखी है, तो इस बार देखो बच्चों ये वन बाई ई बन जाएगा और माइनस एफ ऑफ टू आएगा यहाँ पर, एफ ऑफ टू की वैल्यू नहीं पता हमें तो उसको नीचे आ जाएगा वन अपॉन ई की पावर एफ ऑफ टू और ये कितना दे रखा है बच्चों c, that is the equation number two. अब देखिए बच्चों इन दोनों इक्वेशन से हमारा मेन मोटिव है सी को हटाना, क्योंकि सी के बारे में हमें और कोई डेटा नहीं दिया गया है, तो सी कैसे हटेगा, पहली इक्वेशन में से दूसरी को सब्ट्रैक्ट कर दें और सब्ट्रैक्ट करोगे देखो एक शानदार सा रिलेशन मिलेगा, one upon e into g of one, ये माइनस सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये माइनस साइन प्लस हो जाएगा, one upon e into f of two और ये minus one by e minus one by minus two by e और उधर जीरो, तो इसको दूसरी साइड में ले जाएंगे तो ये बन जाएगा टू अपॉन ई। अब देखो बच्चों ये दोनों दो पॉजिटिव नंबर है और इन दो पॉजिटिव नंबर का सम आ रहा है टू अपॉन ई, ठीक है, और दो पॉजिटिव नंबर का सम अगर टू बाई ई है तो इसमें से अगर मैं एक नंबर की बात करूंगा किसी भी की भी, जैसे जी ऑफ वन की बात कर लूं, तो ये आपका टू अपॉन ई से छोटा होगा। क्यों? क्योंकि दोनों का सम जब टू बाई ई है, ठीक, और दोनों पॉजिटिव नंबर है तो एक की वैल्यू तो टू बाई ई से छोटी ही होगी। अब इसमें दोनों साइड लॉग ले लीजिए तो क्या आ जाएगा, देखो पावर बाहर आ जाएगी और लॉग ई बच्चों आपका वन हो जाएगा। अच्छा ये ई की पावर जी वन है और ऊपर आपके पास में वन और इधर है ई की पावर एफ ऑफ टू बराबर टू बाई ई। हाँ दोनों साइड में लॉग ले लीजिए तो लॉग वन तो हो जाएगा बच्चों zero minus g of one बाहर आ जाएगा इंटू लॉग ई बच्चों वन हो जाएगा, will be less than log two minus log e. इसको माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो देखिए बच्चों जी वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, ग्रेटर देन लॉग ई बच्चों वन होता है, so one minus log two. G one की वैल्यू बच्चों आपकी वन माइनस लॉग टू से ग्रेटर होगी और ऐसा आपको ऑप्शन दिया गया है, बिल्कुल देखिए option C g one one minus log two से बड़ा होगा। जैसे बच्चों हमने ये जी वन के लिए लिखा था वही बात हम एफ ऑफ टू के लिए लिखेंगे, सिर्फ जी वन की जगह एफ ऑफ टू आ जाएगा और यही इनइक्वलिटी आएगी, तो एफ ऑफ टू की वैल्यू भी आ जाएगी मेरे पास वन माइनस लॉग टू से ग्रेटर। तो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों ऑप्शन बच्चों आपके यहाँ पर क्या है, सही आंसर है। क्लियर है? आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ और देखते हैं देखिए बच्चों उस ऑप्शन में हमें क्या दिया है उसके बारे में डिस्कस करते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री थर्टीन के अंदर देखिए आपको फिर से एक फंक्शनल इक्वेशन दी गई है, एफ ऑफ एक्स बराबर one minus two x, zero से एक्स ई की power x minus t d t for all x belong to zero से infinity, then which of the following statements is are true. तो आपको बताने हैं कि कौन कौन से स्टेटमेंट्स आपके यहाँ पर करेक्ट है और कौन कौन से स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले तो इस फंक्शनल इक्वेशन को सॉल्व करते हैं और उसके बाद में बात करेंगे। तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको दोनों साइड में एक बार डिफ्रेंशिएट कीजिए बच्चों। एफ डैश एक्स बराबर कितना आएगा देखो, वन का differentiation zero, minus two x का डिफ्रेंशिएशन माइनस टू, इसका डिफ्रेंशिएशन बच्चों दो बार करना पड़ेगा और ये एफ ऑफ टी है यहाँ पर, है ना, एफ ऑफ टी ई की power x minus t into f of t. देखो बच्चों, इसका डिफ्रेंशिएशन दो बार इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि ई की पावर x को बाहर निकालना पड़ेगा। तो पहले तो ई की पावर x का करेंगे तो ई की पावर x ही होगा और ये इंटीग्रेशन एज it is रहेगा, ई की power minus t into f of t into d t. और दूसरी बार बच्चों इस वाली टर्म का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो इसका जब डिफ्रेंशिएशन करोगे तो e की पावर x, इसमें लेबनिज लगेगी तो यहाँ से आएगा e की power minus x into f of x और x का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा। तो देखिए बच्चों, ये तो मिलकर के आपके पास में कितना आ गया, एफ ऑफ एक्स ही आ गया। लेकिन ये फिर इंटीग्रेशन का साइन रहेगा तो इसकी जगह काम करते हैं, ऊपर क्वेश्चन से वैल्यू पुट कर देते हैं वापस, क्यों e की पावर x इंटू ई की power minus t f t d t, इसकी जगह पर आप वैल्यू इन दोनों टर्म को इधर ले जाइए तो f x minus one plus two put कर सकते हो। तो इस पूरे की जगह पर मैंने वैल्यू पुट कर दी बच्चों f of x minus one plus two x, और साथ में ही बच्चों यहाँ पर माइनस का टू है प्लस के अंदर और इधर है आपके पास में एफ डैश एक्स। तो क्या आ गया देखो, एफ डैश एक्स, इस एफ ऑफ एक्स और एफ ऑफ एक्स दोनों को इधर ले आओ, माइनस का two time f of x और उधर आपके पास में बच जाएगा बच्चों टू एक्स माइनस थ्री। ठीक है, ये देखिए बच्चों एक DIFFERENTIAL EQUATION है, कौन सी है, linear DIFFERENTIAL EQUATION, d y by d x minus two into y बराबर टू एक्स माइनस थ्री। ठीक है, जिसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा e to the power minus two का integration, that is e to the power minus two x. F dash x को y लिखेंगे, सो y इंटू ई की पावर माइनस टू एक्स बराबर उधर आ जाएगा बच्चों ई की power minus two x into two x minus three. इसको आप इंटीग्रेट कर दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है ना, y की वैल्यू मिल जाएगी आपको यहाँ से, तो y इंटू ई की power minus two x. Integration क्या होगा देखो ध्यान से, सबसे पहले तो e की पावर माइनस टू एक्स के इंटीग्रेशन की बात करें तो e की पावर माइनस टू एक्स कितना आएगा देखो बच्चों, इसमें क्या करेंगे, वो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स लगाएंगे, पहला फंक्शन दूसरा फंक्शन, पहला function as it is two x minus three into e की पावर माइनस टू एक्स का integration e to the power minus two x divide by minus two, minus sign को ऊपर लिख दिया, फिर माइनस साइन इस पहले का डिफरेंशिएशन टू, इसका डिफरेंशिएशन टू और इसी का इंटीग्रेशन, ठीक है ना, सीधा कर सकते हो, कोई आपको बार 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 करने की जरूरत नहीं है। माइनस ई की power minus two x divide by minus two, तो ये हो जाएगा बच्चों प्लस फोर और प्लस कितना आ जाएगा सी। ठीक है, तो देखिए हमें फाइनली क्या इक्वेशन मिली। इस पूरी इक्वेशन को e to the power minus two x से अगर मल्टीप्लाई कर दें तो हमें मिलेगा देखो बच्चों y बराबर e to the power minus two x हट जाएगा, two x minus three divide by two और वो भी माइनस का, तो ये बन जाएगा बच्चों three minus two x divide by two. ठीक है, थ्री माइनस टू एक्स क्योंकि माइनस साइन है तो उसको मल्टीप्लाई कर दिया बाई टू और माइनस वहां पर आपके पास में कितना आ जाएगा माइनस का वन बाई टू और प्लस सी। तो ये कितना आ गया देखो, इसको सिंप्लीफाई कर लो, e की पावर माइनस एक्स, ये minus x three by two minus one by two plus one plus c. ठीक है ना, y बराबर ये आ गया। अब देखो बच्चों इसके अंदर अगर मैं x को जीरो पुट कर दूं तो f ऑफ जीरो बराबर जीरो से जीरो इंटीग्रेशन जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, तो f ऑफ जीरो की वैल्यू वन होगी, तो वन से वन कट जाएगा तो c की वैल्यू जीरो आ जाएगी और आपके y की वैल्यू आ जाएगी कितनी, माइनस एक्स प्लस वन। ठीक है, और ये y की वैल्यू जब आ गई आपके सामने, ठीक है, तो यहाँ से आप पहले और दूसरे ऑप्शन को चेक कर सकते हो। पहला ऑप्शन दिया है देखो द कर्व y बराबर f x passes through the point one comma two. देखो बच्चों वन पुट करोगे तो minus one plus one zero हो जाएगा, तो पहला ऑप्शन क्या हो गया बच्चों, गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन की बात करें द कर्व y बराबर f x passes through the point two comma minus one. देखो x की वैल्यू टू पुट करोगे तो minus two plus one, y की वैल्यू माइनस वन आएगी, तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन है आपका option number B. Option number C के अंदर देखो बच्चों आपको सी और डी दोनों के अंदर एक ही है, बस आंसर अलग अलग दिया हुआ है, बाकी ऑप्शन बिल्कुल सेम है। ठीक है, y है आपका root over one minus x square, ये बच्चों क्या है आपके पास में, ये क्वार्टर सर्कल सेमी सर्कल है। y will y squaring कर दोगे तो x square plus y square बराबर one, so that is semi circle. और इधर एफ एक्स है बच्चों आपके पास में एक लाइन की इक्वेशन, इनसे बाउंडेड एरिया निकालना है तो आप निकाल सकते हो बच्चों आसानी से। इसके अंदर जैसे आप कैलकुलेट करोगे आपका आंसर आ जाएगा, I think C option आएगा यहाँ पर। ठीक है, एक आपके पास में सर्कल है और एक लाइन है, ठीक है ना, उन दोनों से बाउंडेड एरिया पूछा है आपसे, तो उसको आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। क्लियर है, आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए क्या करना है इसमें। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आपको दिया है farmer F one has a land in the shape of triangle with vertices this. देखिए कोई किसान है आपके सामने, ठीक है ना, फार्मर, उसके जो लैंड है वो ट्रायंगुलर फॉर्मेट में है, जिसके अंदर सबसे पहला वर्टेक्स है बच्चों आपका जीरो कॉमा जीरो, दूसरा वर्टेक्स है बच्चों आपका टू कॉमा जीरो, कितना है टू कॉमा जीरो, और तीसरा वर्टेक्स है बच्चों आपका वन कॉमा वन। ठीक है ना, इस फॉर्मेट में उसकी लैंड है, जमीन है। ठीक है, From this land a neighboring farmer F2 takes away the region which lies between the side PQ and the curve from y बराबर x to the power n। देखिए बच्चों P ये है और Q ये है और एक कोई दूसरा किसान है जो इस तरीके का कोई एक कर्व है, ठीक है, इसमें से क्या कर रहा है, लैंड अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। From this land a neighbouring farmer F2 takes away the region which lies between the side PQ and the curve y बराबर x to the power n। n एक से बड़ा है बच्चों, ठीक है, तो इस टाइप का ये कोई एक रीजन आएगा, दैट इज F2, ठीक है, ये हमने यहाँ तक कर लिया। Lies between the side PQ and the curve this. If the area of the region take away by the farmer F2 is exactly 30% of the area of the triangle PQR। देखिए बच्चों ये जो एरिया है आपके पास में कौन सा, ये इस रीजन का एरिया, ये जो शेडेड एरिया है, इसको नाम दे दे अगर हम A, तो इसकी वैल्यू आपके पास में क्या है, 30% ऑफ दी ट्राइंगल का एरिया। और ट्राइंगल के एरिया हम निकाल सकते हैं बच्चों, one by two into base कितना है इसका 2 और हाइट कितनी है 1, ये कट जाएगा तो ये आ जाएगा थ्री बाई टेन। लेकिन बच्चों ये एरिया होगा कितना, तो इस लाइन का एरिया माइनस कर्व का एरिया, लाइन है बच्चों y बराबर x, क्योंकि 0 0 और 1 1 से पास कर रही है, वन एक्स माइनस एक्स की पावर n, और इसको इंटीग्रेट करना है upper curve minus lower curve 0 से लेके 1 तक, और ये किसके बराबर है बच्चों थ्री बाई टेन। तो जैसे इंटीग्रेट करोगे आपको आपका n की वैल्यू मिल जाएगी। कितनी आ रही है चलिए चेक कर लेते हैं। X square by two minus x की power n plus one by two, इसमें वैल्यूज पुट कर दीजिए 0 से लेकर के by n plus one, zero से लेके 1 तक। देखो कितना आएगा, 1 पुट करेंगे तो one by two minus one upon n plus one, और 0 पुट करोगे तो बच्चों 0 हो जाएगी दोनों टर्म, बराबर थ्री बाई टेन। इसको इधर लाते हैं, इसको इधर लेके जाते हैं, तो one upon n plus one बराबर एलसीएम लोगे तो आएगा 10, 2 से डिवाइड करोगे तो five minus three that is one upon five, ठीक है। So one upon n plus one बराबर वन अपॉन फाइव, तो एन प्लस वन की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों 5, तो आपकी एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी 4 हो जाएगी, ठीक है। तो यही बच्चों आपका सही आंसर है। क्लियर। आगे चलते देखिए बच्चों अगली टर्म की तरफ, और अगली टर्म क्या है हमारा अगला question, that is question number 15। और क्वेश्चन नंबर 15 में देखिए हमसे क्या पूछा है, Let P be the matrix of order 3 into 3 such that all the entries in P from the entries minus 1, 0 and 1. Then which of the maximum possible value of the determinant of P is?
तो देखिए बच्चों इसके अंदर हमें ऐसा लगता है जनरली जब क्वेश्चन आता है तो हमें इसका आंसर सिक्स लगता है। क्यों? क्योंकि हमें ऐसे लगता है कि जब हम DETERMINANT को सॉल्व करते हैं तो अपने पास में इस तरीके से दो दो के टर्म आती है, ठीक है ना, अल्फा माइनस बीटा, ठीक है ना, बाहर जैसे ए, ठीक है ना, फिर माइनस बी, ठीक है ना, बीटा माइनस फॉर एग्जांपल में ऐसे गामा माइनस सी, ठीक है ना, plus A B alpha beta gamma C, ठीक है ना, ऐसे ई एफ माइनस जी, ठीक है। तो ऐसे लगता है कि एक टर्म यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से करके छः आ जाएगी और इन सब की वैल्यू वन हो जाए तो हमारा आंसर वन आ सकता है, वन या माइनस वन में से तो टोटल आंसर सिक्स आ सकता है। लेकिन बच्चों सिक्स नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, आइए बताते हैं। देखिए बच्चों जब भी आप कोई भी एक DETERMINANT को सॉल्व करोगे ना, ठीक है, जो भी आपके पास में उसमें डेटा रहेगा, जैसे फॉर एग्जांपल ये अभी से हम बात कर रहे थे A B C D E F, ठीक है ना, जी एच आई, ठीक है, तो आपके सामने जो आएगी ना value A E I minus H F, फिर माइनस का बी, ठीक है ना, D I minus G F, और फिर आएगा अपने पास में C D H minus E G. इनको सॉल्व करो, देखो तीन टर्म पॉजिटिव में आएगी, तीन नेगेटिव में आएगी, तो ए ई आई, ठीक है ना, ए ई आई, साथ में यहाँ से आएगा आपके पास में प्लस का B G F, B G F, साथ में आएगा बच्चों आपको बी जी एफ के बाद में प्लस वाली टर्म में आएगा सी डी एच, ठीक है ना, सी डी एच, साथ में माइनस वाली टर्म के अंदर आ जाएगा आपके पास में कितना, ए एच एफ, साथ में आ जाएगा बच्चों माइनस का बी डी आई, और साथ में आ जाएगा बच्चों माइनस का सी ई जी। तो देखिए बच्चों यहाँ पर पूरे के पूरे नौ अल्फाबेट्स आपके अलग अलग है प्लस में, A E I B G F C D H सब के सब अलग है। इधर भी आपके पास में सब के सब अलग है, A H F B D I C E G, पूरे नौ के नौ आपके पास में अलग है, ठीक है। अगर आप इन सब की आप चाहते हो कि ये सारे के सारे अल्फाबेट अगर वन हो जाए तो बच्चों ये one plus one plus one और इन सब में माइनस साइन है तो पूरा का पूरा आंसर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब आपको ऐसा लग रहा हो कि इनमें से कोई भी एक अल्फाबेट या कोई भी ये जो टर्म है हमारे पास में, इसमें से एक एक अल्फाबेट माइनस का हो जाए तो ये सारे प्लस में हो जाएँगे। तो बच्चों जैसे ही आप एक एक को माइनस करोगे ना, जैसे ए को माइनस कर दिया, इधर बी को, इधर सी को, तो इधर से देखो बच्चों ए इसमें आ रहा है, बी इसमें आ रहा है, सी इसमें आ रहा है, पूरा उधर से जीरो हो जाएगा, इधर प्लस करने के चक्कर में उधर जीरो हो गया। अब ऐसा लगता है कि एक काम करते हैं, इसमें से दो ऐसी टर्म को ऐसी ले लेते हैं जिसमें उसके अंदर दोनों एक साथ आ जाए, ठीक है। जैसे आपने इधर से जैसे ए किया तो उधर ए के साथ में क्या ई और आई, तो ए के साथ में ई इसमें है, आई इसमें है, इन दोनों में से एक को कर दें तो ये बिल्कुल सही सोच रहे हो बच्चों, ये बिल्कुल सही सोच रहे हो आप कि ए को आप माइनस एक ले लो और साथ में ई को बच्चों क्या ले लो, माइनस एक ले लो, ठीक है, बाकी सबको प्लस ले लो। तो इससे क्या होगा देखो बच्चों, ये भी प्लस हो जाएगा ए इंटू ई और ये भी प्लस हो जाएगा, ए और ई दोनों को प्लस पुट किया और बाकी सारे डेटा आपके पास में कैसे हैं, ए और ई माइनस में, बाकी सब प्लस के अंदर, तो आई प्लस के अंदर है, ये सब प्लस के अंदर, ये भी प्लस के अंदर, ठीक है। इससे ये डेटा भी बच्चों आपका प्लस हो जाएगा, इससे ये डेटा भी प्लस हो जाएगा, लेकिन बच्चों ये तो माइनस का ही रहेगा, ठीक है ना, एक तो माइनस में ही रहेगा, ठीक है, और इससे ये कट जाएगा और आपका आंसर फोर आ जाएगा। और यही बच्चों इसकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू हो सकती है, क्योंकि सिक्स कभी नहीं आ सकती, ठीक है ना, सबको सबको आप प्लस कभी नहीं बना सकते, ठीक है ना। इसमें से चार को आप मैक्सिमम, पांच को प्लस और एक को माइनस, तो एक तो माइनस में रहेगा आपका, तो मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू जो होगी वो कितनी होगी आपकी, फोर होगी। और ये एक जनरल क्वेश्चन है, और अगर जीरो यूज कर लोगे तब तो फोर से भी कम हो जाएगी। अपने को इसकी मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू निकालनी थी और वो तभी बनेगी जब आप वन और माइनस वन वाली एंट्रीज यहाँ पर साथ में यूज करोगे। क्लियर है? चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, और इसमें देखिए हमें क्या करना है। Let f R to be R a differentiable function with f of zero will be equal to zero. If y बराबर fx satisfy the differential equation this, then the values of limit x tending to minus infinity fx. तो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हमें अगेन इस DIFFERENTIAL EQUATION को सॉल्व करना है, तो इस डेटा को नीचे ले आए, फाइव वाई प्लस टू और साथ में है मेरे पास में फाइव वाई माइनस टू, और डी एक्स को इधर ले आए और इसको दोनों साइड इंटीग्रेट कर दिया, ठीक है। सीधा इंटीग्रेशन कर देते हैं और इसमें लगा देते हैं integration by partial fraction, but उसके लिए हमें ऊपर इसमें क्या कर दिया, फाइव वाई प्लस टू और फिर minus five y minus two. ऐसा करने से फाइव वाई तो कट गया और क्या बच गया, फोर, उस फोर से डिवाइड कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Five y plus two into five y minus two, ये काम करते इधर फोर आ गया तो इधर भी कर दीजिए फोर इंटू डी एक्स, ठीक है ना। इधर फोर का मल्टीप्लीकेशन हो गया ऊपर, तो इधर भी फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर इधर भी आ जाएगा, फोर इधर भी आ जाएगा। अब बच्चों इसको इंडिविजुअली डिवाइड कर दे तो पहला फैक्टर कट जाएगा, देखो तो यहाँ से बनेगा one upon five y minus two, इसका इंटीग्रेशन होगा log five y minus two divide by five, minus sign five y minus two cut जाएगा, इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा आपके पास में log five y plus two और डिवाइड बाई फाइव, और इक्वल टू में आ जाएगा आपके सामने फोर एक्स प्लस सी।
अब देखिए आपको एक डेटा दिया गया कि x equal to zero पर y की वैल्यू कितनी है, जीरो। अच्छा, इंटीग्रेशन जब भी करते हो तो मॉड आता है बच्चों, इसलिए सब जगह पे मॉड लग जाएगा। X की वैल्यू जीरो पुट करने से y zero आएगा, तो ये बन जाएगा आपके पास में log two upon five, ये भी log two upon five, ठीक है, तो कैंसिल आउट हो जाएगा, और इधर x की वैल्यू जीरो है तो c की वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो फाइनली देखिए फाइव को भी उधर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें मिलेगा log five y minus two divide by five y plus two, और साथ में उधर आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी एक्स। तो यहां से देखिए आपको y की वैल्यू मिल जाएगी five y minus two divide by five y plus two बराबर कितना, e की पावर ट्वेंटी एक्स। अब बच्चों आपको एफ एक्स की लिमिट निकालनी है, मीन्स आपको यहाँ से y निकालना है, तो एक काम करते हैं, इसमें कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाते हैं। तो एक बार इन दोनों को ऐड करते हैं ऊपर और नीचे से, तो ऐड करोगे तो ये बन जाएगा बच्चों ten y, five y plus five y ten y, और एक बार नीचे वाले में से ऊपर वाले को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो ये बन जाएगा four, two plus two four, five y cut जाएगा बराबर, इधर भी ऐसा ही करेंगे तो वन प्लस ई की power twenty x divide by कितना आ जाएगा वन माइनस ई की पावर ट्वेंटी एक्स। अब क्या करना है बच्चों, हमें इसमें limit x tending to minus infinity लगाना है। तो माइनस इन्फिनिटी जैसे ही देखो यहाँ पर पुट करोगे तो e की पावर माइनस इन्फिनिटी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और ये भी जीरो हो जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा वन, और इसको इधर मल्टीप्लाई कर देना four by ten into one, तो यही बच्चों आपका आंसर हो गया y बराबर फोर बाई टेन या जीरो पॉइंट फोर। ठीक है, तो ये था बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्लियर है? आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ, देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में क्या करना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है देखिए, ये है आपका DETERMINANT से रिलेटेड अगेन। तो चलिए बात करते हैं। देखिए ये तो आपको सब कुछ यहाँ पर दे रखा है कि कैसे आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। Let S be the set of all column matrices, ठीक है ना। इस टाइप की जितनी भी मैट्रिक्स बनेगी एस आपके सामने उन सभी मैट्रिक्सेस का सेट है। B one, B two, B three सभी रियल नंबर्स है and the system of equation. अगर इस टाइप की हमारे पास में कोई भी तीन सिस्टम ऑफ इक्वेशन हो has at least one solution, then which of the following system in in a real variables have at least one solution for each b1, b2, b3 belong to S। ठीक है, तो देखिए एक्चुअली आपको बताना है कि यहाँ से कब इसका सॉल्यूशन आएगा, एटलीस्ट वन सॉल्यूशन, और कब नहीं आएगा। तो आपको एक काम करना है, इसके अंदर कि थोड़ा सा कैलकुलेटिव होगा। ये जो पहला ऑप्शन है इसके अंदर जो तीन इक्वेशन है उनसे डेल्टा निकालिए, DETERMINANT निकालिए पहले ऑप्शन के लिए डेल्टा वन, ऐसे दूसरे ऑप्शन के लिए निकालिए डेल्टा टू, तीसरे के लिए निकालने की जरूरत नहीं देगी बच्चों, क्योंकि x minus two y minus x plus two y minus five z, इसमें से माइनस का दो कॉमन ले लीजिए तो ये भी बन जाएगा minus x plus two y minus five z, और यहाँ से माइनस साइन कॉमन ले लीजिए so minus x plus two y minus five z. तो ये तीनों के तीनों आपके पास में क्या हो जाएंगे, पैरेलल प्लेन हो जाएंगे, और पैरेलल प्लेन का नो सॉल्यूशन होता है, इसका कभी भी कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा। तो यहाँ से भी डेल्टा निकालने की आपको रिक्वायरमेंट नहीं होगी। सिमिलरली लास्ट वाले के लिए अगेन पैरेलल प्लेन नहीं है, जिसमें भी पैरेलल प्लेन है उसमें आपको डेल्टा निकालने की जरूरत नहीं है, इससे निकाल लीजिए डेल्टा थ्री। तो जब आप यहाँ से निकालेंगे delta one, delta two, delta three, तो यहाँ पर तो देखो नॉट इक्वल टू जीरो होगा, और इसमें भी डेल्टा थ्री की वैल्यू आपके पास में नॉट इक्वल टू जीरो आएगी, बट डेल्टा टू की वैल्यू आपके पास में जीरो आएगी। तो देखिए डेल्टा वन और delta three not equal to zero आ रहा है, तो that means इस केस में तो आपके पास में यूनिक सॉल्यूशन होगा ही होगा, ठीक है। लेकिन जब डेल्टा टू जीरो आ रहा है उस केस में फिर आपको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि उस केस में इनफाइनाइट सॉल्यूशन आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। तो इन तीनों के लिए जब आप चेक करेंगे यहाँ पर तो बी वन, बी टू और बी थ्री, ठीक है ना, इनका जो रेशियो आएगा या उनके करस्पॉन्डिंग जब आपकी वो जो DETERMINANT होगी उसकी वैल्यू जीरो नहीं आएगी, इसलिए यहाँ से आपके पास में इससे इनफाइनाइट सॉल्यूशन नहीं आएगा, और इससे तो हमने पहले भी देख लिया था कि नो सॉल्यूशन होगा। तो इस तरीके से आपका ए और डी ऑप्शन ही यहाँ पर क्या होंगे बच्चों, सही होंगे। क्लियर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ, देखते देखिए क्वेश्चन नंबर 18 में क्या है। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए फिर से आपका मैट्रिक्स से है, और इसके अंदर आपको दो मैट्रिसेस दी हुई है, पहली है मैट्रिक्स एम और दूसरी है adjoint of M. Where A and B are the real numbers, then which of the following option is are correct। तो आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। क्लियर है? तो इसके लिए एक काम करते हैं, देखिए सबसे पहले हम एडजॉइंट ऑफ एम का DETERMINANT वैल्यू निकालते हैं, ठीक है, उससे हमारे पास में क्या रहेगा, ठीक है ना, एम के जो डेटा होगा, ठीक है, उसको हमारे को कैलकुलेट करने में आसानी रहेगी। या सीधा भी कर सकते हैं, एक बार देखते हैं, देखिए सीधा करके कि उसके अंदर फिर आपको कंपैरिजन करना पड़ेगा। तो m का देखिए एडजॉइंट निकालोगे तो पूरा एडजॉइंट निकालने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, एक दो डेटा निकाल लेते हैं जिसके अंदर हमारे पास में क्या आ जाएगा, कुछ मतलब वैल्यूज आ जाए जिससे अपन कंपैरिजन कर सके। देखिए पहले एलिमेंट का एडजॉइंट निकालोगे तो कितना आएगा, टू माइनस थ्री बी, कितना आएगा, टू माइनस थ्री बी। और एडजॉइंट ऑफ एम के अंदर जो पहला एलिमेंट होता है वो पहले के इक्वलेंट ही होता है, तो यहाँ से आपको मिलेगा two minus three b equal to minus one, ये इधर आ जाएगा तीन बराबर three b, so b equal to one, ठीक है, ये आपको एक वैल्यूज यहाँ से मिल जाएगी। ऐसे इसके अंदर एक एंट्रीज और निकाल लीजिए कोई सी जिसमें ए आ जाए आपका, बस ऐसी एंट्री होनी चाहिए जिसमें ए आ जाए। जैसे देखिए बच्चों आप इसको इसके साथ में करोगे तो इसके अंदर आपका ए आ जाएगा, कितना आएगा, थ्री माइनस टू ए, ठीक है ना, थ्री माइनस टू ए। लेकिन देखिए बच्चों इसका जब ट्रांसपोज करोगे तो ये डेटा आपका यहाँ चला जाएगा, कहाँ पर, इस वाले एलिमेंट का जब आप निकालेंगे तो ये थ्री माइनस टू ए जो आएगा वो यहाँ पर चला जाएगा।
ठीक है ना, इस जगह पे, ठीक है। और ये भी किसके इक्वल होगा बच्चों, माइनस वन के equal. So three minus two A बराबर minus one, so two A बराबर फोर, तो यहाँ से ए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास टू। सो ए और बी हमारे पास में आ चुके हैं, ए की वैल्यू टू है और बी की वैल्यू वन, that means आपका A plus B equal to three, ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्लियर है? ऐसे ही बच्चों आप बाकी जो ऑप्शंस है उन सारे ऑप्शंस को चेक कर सकते हो। तो कैसे चेक करेंगे, आइए बात करते हैं। इसको आप लोग एक बार नोट कर लीजिए। ए और बी की वैल्यूज निकाली हमने वहां से, और कुछ नहीं। तो ए की वैल्यू आ गई थी हमारे पास में टू और बी की वैल्यू आ गई थी वन। अब बात करते हैं देखो ऑप्शंस की, तो उसके लिए पहले हमें DETERMINANT ऑफ m चाहिए होगा, क्योंकि इन सारे ऑप्शंस को करने के लिए तो इसका DETERMINANT वैल्यू निकाल लेते हैं। तो पहला एलिमेंट तो देखिए जीरो आएगा, दूसरा एलिमेंट कितना आएगा माइनस वन, और यहाँ से आएगा वन माइनस नाइन, और तीसरा एलिमेंट आएगा बच्चों आपके पास ये वन माइनस नाइन, तीसरा एलिमेंट आएगा प्लस ए, और इसके अंदर आ जाएगा आपके पास में बी माइनस सिक्स। तो यहाँ से इसकी वैल्यू आ जाएगी आपके पास में एट प्लस ए बी और साथ में आ जाएगा माइनस का सिक्स ए। इसमें देखिए ए और बी की वैल्यूज पुट कर देते हैं टू एंड वन, तो ये कितना आ जाएगा eight plus two ten minus twelve, so that will be equal to minus two. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये है हमारे पास में DETERMINANT ऑफ m की वैल्यू कितनी है माइनस टू, और इसी से आपके आगे वाले जितने भी ऑप्शंस है वो सारे के सारे ऑप्शन सॉल्व होंगे। तो चलिए बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें determinant of adjoint of M square, तो देखिए आपको क्या करना है, आपको इस मैट्रिक्स का क्या करना है, DETERMINANT वैल्यू निकालना है। एडजॉइंट का DETERMINANT कैसे निकालते हैं बच्चों, देखो अगर m का ऑर्डर थ्री है आपके पास में तो m स्क्वायर का ऑर्डर भी कितना होगा, थ्री होगा। तो इसके DETERMINANT इसका निकालने के लिए क्या करेंगे, m स्क्वायर का जो DETERMINANT होगा उसकी power n minus one three minus one two, और उसके बाद ये DETERMINANT की प्रॉपर्टी होती है, पावर बाहर आ जाएगी, DETERMINANT ऑफ m की पावर फोर। इसकी वैल्यू बच्चों हमारे पास में कितनी है, DETERMINANT की वैल्यू माइनस टू, तो माइनस टू की पावर फोर सिक्सटीन आएगा, जबकि हमें एट्टी वन दिया गया है, तो ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया, ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ऐसे ही देखिए बच्चों adjoint of M inverse plus adjoint of M inverse की बात करेंगे तो ये बिल्कुल माइनस एम के बराबर आएगा। क्यों? क्योंकि देखिए हमारे पास में एक प्रॉपर्टी होती है, आप सबको पता होगा, A into adjoint of A बराबर कितना होता है, determinant of A into identity matrix. तो इसके अंदर देखिए एक बार तो आप क्या कीजिए, एडजॉइंट ऑफ एम का इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दोनों साइड में इसको एडजॉइंट ऑफ ए को एम रिप्रेजेंट कर दीजिए और एडजॉइंट ऑफ एम के इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये देखिए ए हो जाएगा, ये एम हो जाएगा क्योंकि एम से रिप्रेजेंट करेंगे, adjoint of M into adjoint of M inverse, ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाएगा बराबर DETERMINANT ऑफ ए और आई की इंटू एडजॉइंट ऑफ एम का इनवर्स, एडजॉइंट ऑफ एम का इनवर्स। तो यहां से इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, m divide by DETERMINANT of M, और DETERMINANT ऑफ एम की वैल्यू हमने इसलिए निकाली थी दैट इज माइनस टू, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी बच्चों आपके पास में माइनस का m by two, minus m by two. Similarly आप इसी प्रॉपर्टी के through adjoint of M inverse की वैल्यू निकालिए बच्चों, ये भी आएगी आपके सामने माइनस का एम बाई टू, तो दोनों का जब सम करेंगे तो माइनस एम आएगा और ये ऑप्शन भी आपका बच्चों बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है? सिमिलरली हमें थर्ड ऑप्शन को चेक करना है। देखिए अब हमारे पास में ए और बी का वैल्यूज आ चुका है, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम आसानी से एम को अल्फा बीटा और गामा से मल्टीप्लाई कर सकते हैं और उनकी वैल्यूज निकाल सकते हैं। तो अल्फा कैसे आएगा, देखो बच्चों, जब पहली रो पहले कॉलम के साथ मल्टीप्लाई होगी तो अल्फा आ जाएगा, तो जीरो इंटू अल्फा जीरो, यहां से देखिए इक्वेशन बना लेते हैं, zero into alpha zero, one into beta that is beta, और साथ में आएगा बच्चों ए इंटू गामा, ए की वैल्यू टू है, so that is two gamma will be equal to कितना हो जाएगा वन, ठीक है। ऐसे उसकी सेकेंड रो को उससे मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा alpha plus two beta plus three gamma, और that will be equal to कितना हो जाएगा alpha plus two beta plus three gamma will be equal to two. और सिमिलरली बच्चों आपको तीसरी रो के साथ मल्टीप्लाई करना है अल्फा बीटा गामा, तो ये हो जाएगा आपके पास में थ्री अल्फा प्लस, ठीक है ना, थ्री के साथ में मल्टीप्लाई होगा अल्फा, बी आपके पास में वन था, so one into two, one into beta that is beta and plus साथ में कितना है gamma, gamma into one, so that is also gamma, that will be equal to three. इन दोनों से देखिए अल्फा को हटा देते हैं, ठीक है, ताकि अपने पास में अल्फा बीटा गामा सबकी वैल्यू चाहिए हमें, ठीक है। तो देखो हम आसानी से निकाल सकते हैं यहाँ से, इन दोनों से अल्फा को कैसे हटाएंगे, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, so six beta minus beta will be five beta, और साथ में nine gamma plus gamma will be eight gamma, और six minus three will be equal to three, ऐसा आ जाएगा। इस इक्वेशन को फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, so five beta plus ten gamma will be equal to five, ठीक है। यहाँ से देखिए इसमें से लास्ट वाले इक्वेशन में से ऊपर वाले को हटा दीजिए, तो यहाँ से आ, क्या आ जाएगा, फाइव बीटा से फाइव बीटा घट जाएगा, two gamma equal to two, तो गामा की वैल्यू आ गई बच्चों यहाँ से वन। गामा की वैल्यू आप इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो यहाँ से बीटा की वैल्यू आ जाएगी बच्चों माइनस वन, गामा वन और बीटा माइनस वन यहाँ पुट कर दें, इसकी वैल्यू वन और माइनस वन, तो अल्फा की वैल्यू भी आ जाएगी बच्चों वन। तो यहाँ पुट करेंगे वन माइनस वन और वन, तो इसका आंसर थ्री आएगा और ये ऑप्शन भी बच्चों आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो ए, सी और डी ये तीनों ऑप्शन आपके बिल्कुल सही आंसर है। क्लियर है? फिर आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या है देखिए हमारा, ये भी बड़ा शानदार सा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर आपको छह DETERMINANT दी गई है, P one, P two, P three, P four, P five, P six. लेकिन बच्चों आप इसमें से किसी भी एक DETERMINANT को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, करके देखिए उसके ट्रांसपोज के साथ में ना, ट्रांसपोज को पहले ले लीजिए, P1 का ट्रांसपोज इंटू P, ठीक है, आपके पास में आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा। किसी के भी साथ में आप मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा। इसकी आपको जरूरत पड़ेगी तो इसको पहले आप मल्टीप्लीकेशन कर लीजिए, ठीक है। जैसे मैंने इसमें से एक दो को करके देखा था तो उससे ये लग रहा था कि सभी के अंदर आएगा, आप करके देख लीजिए किसी भी दो DETERMINANT को आपस में एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा। और अब इसके थ्रू आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। देखिए इस मैट्रिक्स को नाम दे देते हैं मैट्रिक्स ए, ठीक है। तो देखिए पहला पास में आपके पास में क्या है, पी के इंटू इसको नाम दिया हमने ए और साथ में है पी के का ट्रांसपोज। तो पहले इसको और इसको इंटरचेंज करोगे तो बाहर एक माइनस साइन आएगा पी के, ठीक है, ये आ जाएगा आपके पास में पी के का ट्रांसपोज इंटू ए। इसके बाद में वापस इसको और इसको इंटरचेंज करेंगे तो फिर एक माइनस साइन आएगा तो पी के का transpose into P K into A, ठीक है। और इसको और इसको जैसे आप ट्रांसपोज करके देखोगे तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा और आइडेंटिटी को ए के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ए आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो पहला ऑप्शन पूछा गया है कि the sum of the diagonal entries of X is 18, तो आपको जब भी आइडेंटिटी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो वही मैट्रिक्स आएगी, मीन्स इसके जो डायगोनल एलिमेंट्स है वही आपके पास में क्या होंगे, पहले वाले के साथ में आएंगे, क्योंकि पहले वाले के बाद में भी आपके पास में यही बचेगा, दूसरे के बाद में भी यही बचेगा, तीसरे के बाद में भी यही, चौथा, पांचवा, छठा। तो सिर्फ आपके पास में टू प्लस वन ये जो डायगोनल एलिमेंट्स है ये आएंगे हर केस के लिए, के इक्वल टू वन के लिए भी, टू के लिए भी, अप टू सिक्स के लिए, और सबके लिए थ्री आ रहा है। That means आपका ये जो आंसर हो जाएगा ये बिल्कुल एकदम सही आंसर हो जाएगा, that is 18। अब देखिए आगे क्या करेंगे इसके अंदर, ये हमारा पहला ऑप्शन हो गया। सेकंड ऑप्शन क्या होगा, सेकंड ऑप्शन के अंदर आपको करना है X is a symmetric matrix, X symmetric matrix होगी या नहीं होगी, ठीक है। तो X बिल्कुल आपके सामने सिमेट्रिक मैट्रिक्स आएगी, आप सबको पता होगा। देखो P K A P K ये एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है, ठीक है ना। इसका जब आप ट्रांसपोज करेंगे, ठीक है, तो ये वापस इसी मैट्रिक्स के इक्वल आएगी और इसी के इक्वल आएगी। That means ये भी आपके पास में सही ऑप्शन होगा, option number B. Option number C और ऑप्शन नंबर डी देखिए दोनों एक ही टाइप के होंगे ऑलमोस्ट, ठीक है। तो हम सी को सॉल्व कर लेते हैं और उसी के करस्पॉन्डिंग देखेंगे कि डी का आंसर क्या आ रहा है, उसके बारे में उसको चेक करते हैं। देखो देखिए कितना आ रहा है। जब सी वाले ऑप्शन को आप देखेंगे तो यहाँ पर x बराबर दे रखा है वन वन वन, अच्छा x बराबर नहीं है, x इंटू ये है और ये बराबर दे रखा है आपको अल्फा इंटू वन वन वन, ठीक है। तो x को वन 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 के साथ जब मल्टीप्लाइकेशन कर रहे हो तो एक ऐसी एक कोई DETERMINANT बन रही है, मैट्रिक्स बन रही है, और वो चेक करते हैं कि क्या आ रही है। तो उसके लिए देखिए हम सभी इसको मिटा देते हैं एक बार और दोबारा देखते हैं।
हमारा ए और बी दोनों ऑप्शन सही आ गए थे, ठीक है। देखिए मान लेते हैं कि ये जो मैट्रिक्स है ये मेरे पास में क्यू है, ठीक है, और इसको मेरे को किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, इसको मेरे को इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लीकेशन करना है, किसके साथ में, टू। देखिए उसको तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स आएगा, हमने पहले केस में चेक कर लिया था। तो अब आपके पास में कौन सी मैट्रिक्स बचेगी, सिर्फ ये बचेगी two one three one zero two और साथ में आएगा थ्री टू वन, ठीक है ना, ये मैट्रिक्स बनेगी। और इसको आपको मल्टीप्लीकेशन करना है किसके साथ में बच्चों, वन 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 के साथ में मल्टीप्लीकेशन करना है, किसके साथ में, one into one into one, ठीक है ना, एक्स इंटू क्यू, ठीक है। तो देखिए कितना आएगा, जब देखिए वन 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 के साथ मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा बच्चों, सिक्स आ जाएगा, ठीक है ना, two plus one plus three कितना आ जाएगा, सिक्स। तो पहला एलिमेंट सिक्स, फिर थ्री आ जाएगा और फिर वापस आ जाएगा आपके सामने कितना बच्चों, सिक्स, यही आएगा। वन के साथ मल्टीप्लीकेशन किया टू, फिर वन के साथ वन और थ्री के साथ में three, so two plus one plus three six three six, ठीक है ना, इस तरीके का आपके सामने एक डेटा आएगा। अच्छा, ये आपके सामने किसके साथ में है, इस वाली मैट्रिक्स के साथ में, ठीक है। ऐसे ही देखिए बच्चों, इसके साथ में करेंगे, इसके साथ में करेंगे थ्री आ गया और इसके साथ में करने पे कितना आ रहा है, सिक्स आ रहा है। लेकिन देखिए अगर हम इसके अंदर x और इस मैट्रिक्स को हमने नाम दिया था Q, ठीक है, तो इसको देखिए अगर हम रिप्रेजेंट करके देखें तो यहां से देखिए कितना आ रहा है। हमने इस मैट्रिक्स को Q माना था तो x के साथ देखो क्या क्या टर्म आ रही है आपके सामने, एक तो P K आ रहा है, एक आपके सामने मैट्रिक्स A आ रही है, एक आपके सामने P K का ट्रांसपोज आ रहा है और इसके बाद में आपके सामने कितना आ रहा है, एक मैट्रिक्स ये वन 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 जिसको अपन ने Q नाम दिया था, ये मैट्रिक्स आ रही है। क्लियर है? तो इसको देखिए हम मल्टीप्लीकेशन करके देखते हैं। सबसे पहले देखो पी क्यू के ट्रांसपोज को जब क्यू के साथ मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है ना, इसके जब ट्रांसपोज को आप क्यू के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो वापस आपके सामने क्यू ही आएगा। क्यों? क्योंकि देखिए हर डेटा के अंदर आपके पास में वन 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 है, ठीक है ना, वन आपके पास में मल्टीप्लाई होगा किसके साथ में, ये पूरी रो इसके साथ मल्टीप्लाई होगी, ये पूरी इसके साथ और ये पूरी इसके साथ, तो हर बार आपके साथ पास में क्या आना है, तो इसको जब इसके साथ में मल्टीप्लाई करोगे तो वापस आ जाएगा आपके सामने क्यू आ जाएगा, ठीक है ना, P K into A into Q, ठीक है। अब क्या करना है बच्चों आपको, अब आपको मल्टीप्लीकेशन करना है किसका, पी वन का ए के साथ में या पहले ए का क्यू के साथ में। तो देखिए ए का जब हम क्यू के साथ में मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो कितना आएगा, तो ए हमारे पास में ये मैट्रिक्स थी और इसको मल्टीप्लाई करना है मेरे को किससे, क्यू के साथ में, और ए को अगर मैं क्यू के साथ मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो देखिए अभी हमने यहाँ पर किया था एक्स को क्यू के साथ ए को क्यू के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे two one three one zero two और थ्री टू वन, और इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ से तो देखिए कितना आ रहा है वन वन वन। हाँ तो देखिए बच्चों यहाँ से कितना आ गया हमारे सामने, सिक्स थ्री और सिक्स आ गया। अब देखिए ये अपना किसका किसके साथ मल्टीप्लीकेशन आ गया, ये हमारा आ गया ए का क्यू के साथ में मल्टीप्लीकेशन।
ठीक है। और सभी के अंदर यही आएगा, चाहे P1 आ जाए उधर, चाहे P2 आ जाए, चाहे P3 आ जाए, सबके अंदर। तो ये जो सिक्स थ्री सिक्स वाली जो मैट्रिक्स है ये सबके साथ में आपके पास में कॉमन आ जाएगी, तो पीछे क्या बचेगा, P1 plus P two plus P three, या इसको आप पहले भी कर सकते हो P6 तक, P1 plus P two plus P six, और यहाँ पर ये A into Q matrix आ जाएगी आपके सामने, ये आ जाएगी सिक्स थ्री सिक्स। अब देखिए बच्चों P1 से लेके P6 तक आप इन सबको ऐड कर सकते हो, तो सबके अंदर देखिए आपके पास में हर एलिमेंट कितना आ जाएगा, इसके अंदर आ जाएगा टू, ठीक है ना, वन वन दो बार आ रहा है, एक बार यहाँ पर आ रहा है वन, यहाँ पर वन दो, इसके अंदर भी दो बार आ रहा है, इसके अंदर भी दो बार आ रहा है, ऐसे सब जगह पे टू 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 आ जाएगा, ठीक है ना। तो एक मैट्रिक्स बन जाएगी आपके सामने two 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 two. अब इसको जब इसके साथ मल्टीप्लाई करते हो, six into two, three into two, six into two, twelve plus six plus twelve कितना आ जाएगा आपके पास में, थर्टी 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 ऐसा आ जाएगा। इसमें से थर्टी वापस कॉमन आ जाएगा बच्चों, तो वापस वन वन वन, कौन सी मैट्रिक्स, क्यू मैट्रिक्स, जिसको हमने क्यू माना था, कौन सी मैट्रिक्स को, इसको, तो थर्टी इंटू क्यू मैट्रिक्स आ जाएगा। और इक्वल टू में भी देखिए आपको दे रखा है अल्फा इंटू ये मैट्रिक्स क्यू, तो अल्फा की वैल्यू कितनी आएगी थर्टी, और हमारी भी यहाँ से कितनी आ रही है थर्टी, तो ये ऑप्शन भी बच्चों आपका क्या हो गया, सही हो गया। क्लियर है। और देखिए बच्चों यहाँ से हमारे को ये एक रिलेशन मिल गया कि x minus thirty into ये मैट्रिक्स जो भी है, ठीक है ना, इसको क्या लिख सकते हैं, एक बार इसको मिटा देते हैं। ए बी सी तीनों ऑप्शन सही है हमारे, ए भी सही होगा, बी भी सही होगा और सी भी सही होगा। डी के लिए देखिए अभी अभी जो हमने रिलेशन निकाला था ना x, ठीक है ना, ये जो मैट्रिक्स थी हमारे पास में x बराबर x into ये जो मैट्रिक्स थी, ठीक है ना, one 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 one, ये इक्वल आ गई थी हमारे पास में thirty into one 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 one. तो देखिए इसमें से इसके मल्टीप्लीकेशन में हम एक मैट्रिक्स और भी लिख सकते हैं, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, क्योंकि वो उसका मल्टीप्लीकेशन इसके साथ पॉसिबल है। तो x minus thirty आई ये कॉमन आ जाएगा और पीछे क्या बच जाएगा आपके पास में वन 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 वन, बराबर में कितना आ जाएगा नल मैट्रिक्स। देखिए ये तो नल के बराबर हो नहीं सकता, इसका मतलब इसको, इस मैट्रिक्स को नल होना पड़ेगा, और अगर ये मैट्रिक्स नल है तो इसका इनवर्स पॉसिबल नहीं है, क्योंकि नल मैट्रिक्स का इनवर्स पॉसिबल नहीं होता है। तो ये ऑप्शन बच्चों आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि ये मैट्रिक्स फिर आपकी इन्वर्टिबल नहीं रहेगी। क्लियर है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन क्या है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कितना आ रहा है देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है अगेन देखिए बच्चों आपका एरिया से, और इसके अंदर फिर से देखिए आपको वही डायग्राम बनाना है। एक्स वाई बराबर एट बच्चों एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, हम सबको पता है। देखिए इस टाइप का इधर भी होगा इधर भी होगा, एक्स वाई बराबर एट, साथ में बच्चों y बराबर एक्स स्क्वायर एक अपवर्ड पैराबोला होता है, हम सबको पता है, इस टाइप का एक अपवर्ड पैराबोला होता है, ठीक है। एक लाइन है y will be greater than one, अब ये कहां पर होगा, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो इसको ड्रॉ करने के लिए एक काम करते हैं। देखो बच्चों y will be greater than one को ड्रॉ करने से पहले हम इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इन दोनों को सॉल्व करते देखते कितना आएगा। तो y की जगह वैल्यू पुट कर दीजिए एट अपॉन एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, y की जगह पर eight upon x, x square नहीं बराबर एक्स स्क्वायर, तो एक्स क्यूब बराबर एट आ जाएगा, तो x बराबर दो, और x की वैल्यू दो पुट करोगे तो y की वैल्यू एट आएगी। तो ये पॉइंट होगा बच्चों two comma four, two put करोगे तो फोर आएगा। तो ये पॉइंट फोर है, इसका मतलब यहाँ पर y coordinate four है, तो y इक्वल टू वन कहाँ पे आएगा बच्चों, इसके कंपैरेटिव में नीचे आएगा, ठीक है। अब देखो x y will be less than और इक्वल टू एट, इसके नीचे का एरिया आपको कैलकुलेट करना है। Y will be less than x square, इसके भी बाहर का एरिया कैलकुलेट करना है, ठीक है ना, वन कॉमा जीरो सेटिस्फाई कर रहा है, और y की वैल्यू ग्रेटर देन वन, तो इन सबसे बाउंडेड एरिया बच्चों आपका ये आने वाला है। क्लियर है? ये पॉइंट और ये पॉइंट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, और उससे बेटर करते देखो बच्चों हम राइट माइनस लेफ्ट लगा देते तो एक ही स्टेप में काम में हो जाएगा, क्योंकि देखिए ध्यान से अभी जो हम पढ़ रहे थे पहले, ये कर्व आपका पूरा का पूरा राइट में है, पूरा का पूरा राइट में है, तो इसको इंटीग्रेट कर दिया। ये पॉइंट कितना है, y बराबर वन, और ये पॉइंट है y बराबर फोर, तो वन से फोर तक राइट कर्व, ये कौन सा है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ठीक है ना। इसमें x की वैल्यू पुट करेंगे तो eight upon y into d y minus, ये कर्व देखो पूरा का पूरा लेफ्ट के अंदर है, ठीक है, तो यहां से x की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी, root y, so root y one से लेकर के फोर इंटू डी वाई। इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं हम आसानी से, eight into L N y, y के अंदर वैल्यू पुट कर देंगे एक से लेके चार तक, और minus y to the power three by two, three by two, और नीचे भी आ जाएगा थ्री बाई टू, तो that is two by three. इसमें लिमिट पुट करनी है हमें वन से लेके फोर तक, तो देखिए कितना आ रहा है, यहाँ फोर पुट करेंगे तो लॉग फोर, टू बाहर आ जाएगा, that is sixteen into log two, और वन पुट करोगे तो जीरो, यहाँ पर फोर पुट करोगे तो फोर कितना आएगा बच्चों, फोर पुट करोगे तो फोर का पावर एक बटा दो, दो हो जाएगा, दो की पावर तीन eight, eight into two minus sixteen by three, और एक पुट करोगे तो हो जाएगा बच्चों प्लस टू बाई थ्री। तो फाइनली आपका आंसर आ जाएगा sixteen log two minus fourteen by three, और यही बच्चों आपका एरिया होगा। और ऐसा ऑप्शन कौन सा है हमारा, सी ऑप्शन है, जो कि हमारा सही आंसर है। क्लियर है? तो इस तरीके से बच्चों आपको एरिया के हर क्वेश्चन को सबसे पहले डायग्राम बनाइए, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालिए और चेक कीजिए कि कौन सा एरिया आपसे पूछा गया है, उसके बाद इसको आप आसानी से इंटीग्रेट कर सकते हो और आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21। देखिए इस क्वेश्चन में क्या करना है आपको। सबसे पहले देखिए यहाँ पर आपको दे रखा है sine to the power four theta minus one minus sine square theta, one plus cos square theta और cos to the power four theta.
बराबर alpha I plus beta M inverse, ठीक है। Alpha equal to alpha theta और beta equal to beta theta means इसको सॉल्व करने से अल्फा भी आपके सामने थीटा का फंक्शन आएगा, बीटा भी एक थीटा का फंक्शन आएगा। अल्फा स्टार आपके पास में जो अल्फा थीटा है उसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी और बीटा स्टार जो आपका बीटा थीटा फंक्शन आ रहा है उसकी मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी है और लास्ट में आपको दोनों वैल्यूज को ऐड करना है। तो पहले देखते हैं कि अल्फा और बीटा क्या होगा। बच्चों ध्यान से देखो, अल्फा आई, तो अल्फा को आई से मल्टीप्लाई करोगे तो अल्फा जीरो जीरो अल्फा ऐसा बन जाएगा कुछ, plus beta into M inverse. देखो बच्चों इसका जब इनवर्स निकालते हैं तो क्या होता है, ये टर्म उधर जाती है, कॉस की पावर फोर थीटा उधर चली जाएगी और साइन की पावर फोर थीटा नीचे आ जाएगी। इनका बच्चों साइन चेंज होता है, ये होगा माइनस का वन है तो ये हो जाएगा प्लस का one plus sine square theta और इधर से आ जाएगा बच्चों आपके पास में माइनस का वन माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा। इनका साइन चेंज होता है, ठीक है। और साथ में आएगा बच्चों ये तो एडजॉइंट निकल गया और एडजॉइंट के बाद में इसका DETERMINANT से डिवाइड करना है, that is determinant of M. ये जो भी वैल्यू आएगी इससे हम इसको डिवाइड कर देंगे बच्चों, ठीक है। और ये किसके बराबर है बच्चों, ये एम के बराबर है, मीन्स ये आपकी जो मैट्रिक्स दी गई है इसके अंदर जो भी डेटा है इसके बराबर है। अब देखो बच्चों जब कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ से देखिए दो इक्वेशन बनेगी। सबसे पहले देखो जीरो प्लस ये करेंगे तो जीरो प्लस कितना है आपके पास में, zero plus one plus sine square theta और divide by determinant value, determinant value कितनी है, DETERMINANT ऑफ एम, ठीक है। इसके मल्टीप्लीकेशन में क्या था बच्चों, बीटा भी था एक, ठीक है ना, बीटा एम इनवर्स के, तो इसके मल्टीप्लीकेशन में एक बीटा भी आएगा, one plus sine square theta into beta divide by determinant of M. और इसका ये जो एलिमेंट होगा बच्चों इस एलिमेंट के बराबर होगा, और ये कितना है minus one minus sine square theta, तो ये माइनस साइन तो कॉमन आ जाएगा, one plus sine square theta. तो इससे देखो बच्चों ये कट जाएगा, तो यहाँ से बीटा की वैल्यू आ जाएगी आपके पास DETERMINANT ऑफ एम का नेगेटिव, ठीक है। एम का DETERMINANT हम लास्ट में निकाल लेंगे। साथ में ही बच्चों आपको दूसरे वाली वैल्यू निकालोगे तो अल्फा प्लस कॉस की power four theta into beta, देखो अल्फा प्लस कॉस की पावर फोर थीटा और इंटू बीटा, देखो बच्चों बीटा की वैल्यू हम निकाल चुके हैं कितनी है, माइनस DETERMINANT ऑफ एम और डिवाइड बाई, इसके डिवाइड के अंदर DETERMINANT ऑफ एम भी है आपके पास में, ठीक है। क्या देखो अल्फा प्लस, ठीक है, cos to the power four theta, ठीक है ना, cos to the power four theta into beta, beta की वैल्यू पुट कर दी, divide by determinant of M, और ये किसके बराबर है बच्चों, ये इसका पहला एलिमेंट जो कितना है sine to the power four theta, ठीक है। तो यहां से देखो बच्चों इससे ये कट जाएगा, तो minus cos to the power four theta, तो देखो अल्फा तो सीधा आ गया आप, आपके पास, अल्फा बराबर sine to the power four theta plus cos to the power four theta.
ठीक है, बीटा के लिए बच्चों आपको एक वैल्यू निकालनी पड़ेगी, कौन सी, बीटा बराबर DETERMINANT ऑफ m। और DETERMINANT ऑफ m देखो आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा sine to the power four theta cos to the power four theta, और माइनस साइन जब उसको उसके साथ में मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्योंकि इसका माइनस साइन कॉमन ले लेंगे। One plus sine square theta plus cos square theta वो भी वन हो जाएगा, तो साथ में आ जाएगा प्लस टू और साथ में आएगा sine square theta cos square theta. बच्चों इन दोनों की मिनिमम वैल्यू आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो। ये भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है और ये भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, ठीक है। इसके बाहर माइनस साइन भी है लेकिन, है ना, बाहर माइनस साइन। तो दोनों की मिनिमम वैल्यू आपसे पूछी है, दोनों की मिनिमम वैल्यू आप निकाल सकते हो। इसकी मिनिमम वैल्यू आएगी बच्चों ऊपर वाले की वन बाई टू, ठीक है ना, जब पूरा कैलकुलेट करके देखोगे तो वन बाई टू, और इसकी वैल्यू नेगेटिव में आएगी आपके पास में, नहीं इसकी वैल्यू, हाँ बाहर माइनस साइन है ना, ये सारी क्वांटिटीज पॉजिटिव होगी तो इसकी मिनिमम वैल्यू नेगेटिव में आएगी। कैसे निकालना है, ठीक है, तो आप सबको पता होगा कि इसमें क्या करेंगे अपन, साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर को लिखेंगे sine square theta plus cos square theta का whole square minus two sine square theta cos square theta, फिर वहां पर एक टर्म में कन्वर्ट करके उसकी मिनिमम वैल्यू आ जाएगी। ऐसे बच्चों इसमें करना है आपको, इसमें sine square theta into cos square theta को थोड़ी देर के लिए टी मान लो, ठीक है, एक क्वाड्रेटिक बनेगी, फिर साइन थीटा कॉस थीटा से अगेन एक टर्म बनाना और उसके बाद में यहाँ से आप उसकी भी मिनिमम वैल्यू निकाल सकते हैं। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको इन दोनों की मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। मिनिमम वैल्यू आ जाएगी, लास्ट में ऐड कर लेना। शायद बच्चों इसका answer minus twenty nine by sixteen आएगा, आंसर की में माइनस सेवनटीन बाई सिक्सटीन दिया गया है, एक बार क्रॉस चेक कर लेना कि कौन सा आंसर सही है, ठीक है। मेरे हिसाब से फोर्थ आना चाहिए, एक बार आप इसको ट्राई कर लीजिएगा, ठीक है ना। पूरा मैंने समझा दिया है आपको कैसे क्या होगा। अल्फा और बीटा की वैल्यूज मैंने निकाल दी है यहाँ पर, मिनिमम वैल्यू आपको निकालनी क्योंकि बहुत टाइम हो रहा है। तो अब हम लोग आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर 22 के अंदर आपको क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर 22 के अंदर देखिए अगेन मैट्रिक्सेज है, हमने पीछे भी एक क्वेश्चन किया है ऐसा। पहला मैट्रिक्स P है, दूसरा मैट्रिक्स Q है और R बराबर दे रखा है P Q P inverse, ठीक है। Then which of the following options is are correct, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है ये आपको बताना है। सो, पहला ऑप्शन है there exist a real number x such that P Q equal to Q P. देखिए बच्चों आप एक ही टर्म को कैलकुलेट कर लीजिए, एक या दो कर लीजिए, ठीक है। P को Q से मल्टीप्लाई कीजिए और पहली टर्म निकालिए, देखिए कितना आएगा। इसको इधर से मल्टीप्लाई करोगे पहली रो पहला कॉलम, तो आपके सामने आएगा बच्चों वन इंटू टू टू, फिर zero plus x into x, यहाँ से x आ जाएगा। बच्चों Q into P की पहली टर्म कैलकुलेट करोगे, PQ और QP, तो इसके पहली रो इसका पहला कॉलम तो टू और बाकी सब जीरो, तो बराबर टू, तो टू से टू कट जाएगा, x बराबर जीरो आ रहा है। और एक एलिमेंट और निकाल के देखो बच्चों, उससे x का मान कुछ अलग आ रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया कि एक सारे एलिमेंट्स आपके सामने x बराबर जीरो पर बराबर नहीं होंगे, तो बिल्कुल सही ऑप्शन है पहला, there exist a real number x such that there exist a real number x such that PQ equal to QP, तो ये गलत ऑप्शन हो गया आपके पास।
ऐसे बच्चों दूसरे के अंदर करना है determinant of R. Determinant of R निकालने के लिए देखो इसको पहले पी इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है ना, पी से मल्टीप्लाई कर दो तो ये बन जाएगा आपके पास में आर पी बराबर P Q, P inverse into P कितना हो जाएगा बच्चों, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। इसमें फॉर्मूला लगा देना determinant of R into determinant of P बराबर determinant of P into determinant of Q, ठीक है। DETERMINANT ऑफ पी से पी कट जाएगा तो DETERMINANT ऑफ आर और DETERMINANT ऑफ क्यू ये दोनों आपके पास में क्या आ रही है, बराबर आ रही है इससे, तो DETERMINANT ऑफ क्यू अपने आप निकाल सकते हैं यहाँ से और वही DETERMINANT ऑफ आर होगी, ठीक है। DETERMINANT ऑफ क्यू की वैल्यू जब आप निकालेंगे बच्चों वो यहाँ पुट कर देना DETERMINANT ऑफ आर में, और इसके DETERMINANT वैल्यू निकाल के इसमें जब प्लस एट ऐड करोगे तो दोनों बिल्कुल बराबर आएंगे और ये ऑप्शन बच्चों आपका सही होगा। क्लियर है। ऐसे ही बच्चों आपको तीसरे ऑप्शन की तरफ जाना है, for x equal to zero R into this, यहाँ पर बच्चों आपको आर निकालना पड़ेगा, ठीक है ना, ये पूरी कैलकुलेशन करके, ठीक है। और जब इसके साथ में कंपैरिजन करेंगे तो ए और बी की वैल्यूज आपके पास में आएगी टू और थ्री, एक वैल्यू टू आएगी एक थ्री आएगी, और ए प्लस बी बराबर पांच, ये ऑप्शन भी आपका सही होगा, ठीक है ना। आर कैसे निकालना है, बिल्कुल आपको यहाँ पर पी पुट करना है, यहाँ पर क्यू पुट करना है और पी का इनवर्स भी निकालना है ना, तीनों चीजें निकालनी ही पड़ेगी और कोई ऑप्शन नहीं है। एक्स की जगह पर इसमें जीरो पुट कर देना, ठीक है। तो इसके बाद में आपके पास में जब कंपैरिजन करोगे तो ए और बी की वैल्यू जाएगी टू और थ्री और ये ऑप्शन भी आपका सही होगा। लास्ट वाला ऑप्शन है for x equal to one there exist a unit vector this for which this will be equal to zero, ठीक है। तो इसके अंदर शायद बच्चों नहीं आएगा, एक बार चेक कर लेना आप लोग। आर मैट्रिक्स अगेन देखो यहाँ पर जरूरत पड़ेगी और इस बार x equal to one है तो फिर से आपको आर निकालना है और इसको अल्फा बीटा गामा के साथ में जब करोगे, अच्छा इसमें शायद जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि इसका अगर DETERMINANT वैल्यू की बात करें तो determinant of R into determinant of alpha, ये जो भी मैट्रिक्स होगी इसको नाम क्यू दे दें तो क्यू बराबर कितना, determinant of null matrix will be zero, ठीक है। अच्छा इसका DETERMINANT तो पॉसिबल ही नहीं होगा, ठीक है। तो इसके अंदर भी फिर आपको कैलकुलेट करके ही देखना पड़ेगा कि वो DETERMINANT से तो आप नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि इसका DETERMINANT पॉसिबल नहीं है, DETERMINANT तो स्क्वायर मैट्रिक्स का निकलता है, ठीक है। तो आर निकाल के अल्फा बीटा गामा जब कैलकुलेट करेंगे तो अलग अलग आएंगे आपके पास में, ठीक है ना, हमेशा जीरो नहीं आएगा, ठीक है। और आपको बोला गया कि यूनिट वेक्टर है ना, alpha square, there exist a unit vector for which this will be possible, तो ये शायद पॉसिबल नहीं आएगा। क्लियर है, इसको आप लोग चेक कीजिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23, देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 में दिया है देखो, let M be a 3 into 3 invertible matrix with a real entries and denotes 3 into 3 identity matrix. If M inverse equal to this, देखो एम इनवर्स आपको ये दिया हुआ है, एम इनवर्स बराबर adjoint of adjoint of M, ठीक है, तो देखिए आपको एक तो DETERMINANT ऑफ m निकालना है और दूसरा, अ, ऐसा एक कुछ रिलेशन निकालना है। तो पहले देखिए दोनों साइड DETERMINANT वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। तो m इनवर्स क्या होता है बच्चों, adjoint of m divide by DETERMINANT of m। इसकी DETERMINANT वैल्यू, इसका फॉर्मूला होता है DETERMINANT ऑफ m की पावर n माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है ना, थ्री है, थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, दैट इज टू का स्क्वायर फोर, तो ये तो बन जाएगा DETERMINANT ऑफ m की पावर फोर। इधर से आएगा बच्चों एडजॉइंट ऑफ m, ये मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लीकेशन में एक नंबर है तो ये बाहर आएगा, तो ये बनेगा one upon DETERMINANT of m का होल क्यूब, और साथ में एडजॉइंट ऑफ m का DETERMINANT कितना आ जाएगा आपके पास, DETERMINANT ऑफ m का होल स्क्वायर। तो यहाँ से इसको सॉल्व करोगे तो DETERMINANT ऑफ m की पावर फाइव बराबर one, so DETERMINANT of m बराबर वन। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है कि आपकी जो DETERMINANT वैल्यू होगी वो कितनी होगी, वन होगी। सिमिलरली बच्चों इसको अगर आप थोड़ा सा इसको सॉल्व करके देखेंगे तो यहाँ से आपको एक कंडीशन मिलेगी, दैट इज एम इनवर्स बराबर m into DETERMINANT of m। कैसे मिलेगी ये, तो देखिए एडजॉइंट वाली जो प्रॉपर्टी है ना अपनी, a into adjoint of A बराबर DETERMINANT of A into identity matrix, ठीक है ना, उसी प्रॉपर्टी के साथ में आ, उसमें एम ए की जगह एडजॉइंट ऑफ ए पुट करोगे और उसको सिंप्लीफाई करोगे तो ऐसा एक रिलेशन मिलेगा। और ये हमने निकाल लिया है कि DETERMINANT ऑफ एम वन है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा एम इनवर्स बराबर एम, ठीक है। और एम इनवर्स और एम दोनों बराबर है तो इसको अगर एम से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर दें तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स और इधर आ जाएगा एम स्क्वायर, तो एम स्क्वायर बराबर आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगा। और बट ऐसा हमें नहीं दिया गया है, एम स्क्वायर बराबर वन दिया गया है, बट शायद आईआईटी वाले ऑप्शन के अंदर बच्चों आई लिखा हुआ था, तो अगर यहाँ पर आई होगा तो ये सही होगा, वन है तो ये सही नहीं होगा। क्लियर है। अब फिलहाल वन है तो वन के करस्पॉन्डिंग ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। एडजॉइंट ऑफ एम का स्क्वायर बराबर आई, देखो बच्चों एडजॉइंट ऑफ एम का स्क्वायर आई के बराबर होगा या नहीं होगा, तो ये कैसे बताएँगे हम लोग, ठीक है, क्योंकि देखिए हमने ये निकाल लिया एम इनवर्स बराबर एम, तो एम इनवर्स कितना होता है बच्चों, adjoint of M divide by DETERMINANT of M जिसकी वैल्यू वन है, so this will be equal to M. तो इसको इसी के साथ जब मल्टीप्लाई करोगे तो ये आई एम स्क्वायर आएगा और एम स्क्वायर की वैल्यू हम निकाल चुके हैं आई है, तो ये ऑप्शन बच्चों अगेन आपका सही है। तो बी और डी ऑप्शन आपका सही है, लेकिन ये रिलेशन बच्चों आपको निकालना है, ये रिलेशन आ जाएगा इसी रिलेशन की हेल्प से, ठीक है ना। एम इनवर्स बराबर adjoint of adjoint of M है, उससे आपको ये रिलेशन मिल जाएगा। क्लियर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ, देखते हैं क्या है। देखो क्वेश्चन नंबर 24 के अंदर देखिए आपको एरिया फाइंड आउट करना है, ठीक है ना, इनसे बाउंडेड एरिया फाइंड आउट करना है। तो ठीक है, तो सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई करें अपन पहले वाले को थोड़ा सा। तो देखो बच्चों इसका मॉड हटाएँगे, अगर x1 से बड़ा हुआ, देखो अगर x1 से बड़ा हुआ तो प्लस साइन के साथ खुलेगा, और प्लस साइन के साथ खुलेगा तो ये आएगा e to the power x minus one minus e to the power minus x minus one, ठीक है।
minus x plus one हो जाएगा, ठीक है, अगर x आपका वन से बड़ा हुआ। और अगर x one से लेस है बच्चों, x one से लेस है तो ये माइनस साइन के साथ खुलेगा, तो ये भी x minus plus x minus one, ये भी प्लस x minus one, बीच में माइनस साइन ये कट जाएगा और यहाँ पर जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करो, देखो यह है e की पावर x अपॉन e, यह है e की पावर वन अपॉन e की पावर माइनस एक्स। तो इसको सॉल्व करोगे तो बनेगा e to the power two x minus e square divide by e की पावर x प्लस वन, ठीक है ना। पहले वाली टर्म को इसके फैक्टर कर देना तो ये बन जाएगा e की power x minus e into e की पावर x प्लस ई और डिवाइड बाई e की पावर x प्लस वन, ठीक है। अच्छा, फैक्टर तो मतलब ऐसे हम कर रहे हैं ताकि अपन दूसरे वाले को भी थोड़ा देख ले तो अपने को वहां से और चीजें क्लियर हो जाए। दूसरा वाला e की power x minus one divide by two और e to the power one, वैसे अगर नहीं भी करोगे तो काम चल जाएगा, ठीक है। E की power x divide by e आएगा ना, डिवाइड बाई e आएगा इसके अंदर, ठीक है। और दूसरे वाली टर्म जीरो है। अब हम इन दोनों का नंबर ऑफ सॉल्यूशंस निकाल लेते हैं। देखिए जब ये जीरो होगा तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब ये वाला एक्सप्रेशन इसके बराबर होगा तब कितना आएगा, देखो इसको भी कन्वर्ट कर लो तो ये भी बन जाएगा e to the power two x plus e square divide by e की पावर x प्लस वन और साथ में टू, और यहाँ से कितना आया था e to the power two x minus e square divide by e की पावर x प्लस वन। तो देखो ये तो कट जाएगा, टू इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ई स्क्वायर इधर आ जाएगा, तो माइनस टू ई स्क्वायर इधर आकर के हो गया थ्री ई स्क्वायर, और ये इधर जाकर के हो जाएगा two time two minus one that is one time e to the power two x. Log ले लेंगे तो log three log e square कितना हो जाएगा बच्चों, log three plus log e square two हो जाएगा, बराबर इधर से कितना आ जाएगा टू एक्स इंटू लॉग, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू हो जाएगी log three plus one that will be equal to log three e और divide by log three plus e square, ठीक है ना। चाहो तो लॉग थ्री ई स्क्वायर ही रहने दो उसको, ठीक है ना, थ्री ई स्क्वायर ही रहने दो, ठीक है ना, लॉग थ्री ई स्क्वायर ही रहने दो, लॉग ले लीजिए और डिवाइड बाई टू, तो टू को ऊपर ले जाए लेके जाओगे तो रूट आ जाएगा, ठीक है ना, रूट थ्री ई। तो x equal to root three e पर ये दोनों ग्राफ एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे। अब देखो बच्चों, इसका जब आप ग्राफ की बात करोगे तो x इक्वल टू जीरो पर ये कितना है आपके पास, ये एक पॉजिटिव नंबर होगा, ठीक है, और ये जीरो से वन के अंदर कहां पर चलेगा, इधर ही चलेगा। इसके बाद में देखो बच्चों, ये जो ग्राफ है आपके पास में e to the power two x, अगर हम यहाँ से देखें तो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये पॉजिटिव बन जाएगा और ये पॉजिटिव बन जाएगा, तो इसके बाद ये ग्राफ आपका इस तरीके से इंक्रीजिंग होगा। क्लियर है? ये दूसरे वाला जो ग्राफ है बच्चों, ये आपका कहीं से भी शुरू हो रहा होगा, फॉर एग्जांपल यहाँ से शुरू हो रहा है, आएगी तो एक पॉजिटिव क्वांटिटी, जैसे पुट करोगे तो एक पॉजिटिव क्वांटिटी आएगी, और जैसे भी ये घूमेगा अपना इधर जाकर के ये इंटरसेक्ट करेगा, तो ये होगा बच्चों आपका इसका बाउंडेड एरिया।
ठीक है, तो अब ये कैसे निकालेंगे, इंटीग्रेशन आप लोगों को करना है। सबसे पहले अपर कर्व का इंटीग्रेशन कहां से कहां तक, जीरो से लेके अपना ये जो पॉइंट आया था that is log root three e, e root के बाहर कर दिया, पूरे को इंटीग्रेट कर दो। और कहां से कौन सा फंक्शन है, ये हमारा दूसरा वाला फंक्शन ई की power x minus one plus e की power one minus x upon two. फिर माइनस इसमें से आपको सब्ट्रैक्ट करना है। देखो बच्चों यहाँ से लेके यहाँ तक तो कुछ भी सब्ट्रैक्ट नहीं करना है, बट वन से लेकर के आपको L N root three e तक सब्ट्रैक्ट करना है। कौन सा, ये जो हमारा फंक्शन आया था इसको, और इसको लिख दीजिए आप e to the power x minus one minus e to the power minus x plus one into d x. ये बहुत ही एक आसान इंटीग्रेशन है जिसको आप आसानी से कर सकते हो, और जैसे ही करोगे आपको आपका आंसर मिल जाएगा। क्लियर है? आगे चलते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन है देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर 25, जो कि आज के पेपर का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। इसमें क्या करना है देखो, the trace of a square matrix is defined to be sum of its diagonal entries. देखिए एक स्क्वायर मैट्रिक्स ले लीजिए ए बी सी डी, तो इसका जो ट्रेस होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, ए प्लस डी को, और ये दिया है आपको कितना, थ्री, ठीक है ना। The matrix such that its trace will be three, और एक क्यूब का ट्रेस दिया हुआ है माइनस एटीन, तो हमें DETERMINANT वैल्यू निकालनी है। DETERMINANT वैल्यू निकालनी मीन्स हमें वैल्यू किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, A D minus B C. तो देखिए बच्चों इसके अंदर सीधा आएगा आंसर, क्योंकि बहुत सारे वेरिएबल है और दो ही इक्वेशन है, तो ऐसे केस में आंसर सीधा आता है। लेकिन हम ए स्क्वायर निकालते हैं, देखो इसको इसी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और देखते हैं कितना आएगा। यहां से आएगा देखो बच्चों A into A A square और B into A into A, फिर B into C A square plus B C, फिर A B plus B D, ठीक है ना, A B plus B D, फिर आएगा यहाँ से A C plus C D, और फिर आएगा वापस B C plus D square. ये हमारा ए स्क्वायर आ गया। इसको एक बार और मल्टीप्लाई करो और सिर्फ इसके डायगोनल एलिमेंट्स निकाल लो, ठीक है ना। डायगोनल एलिमेंट्स कितने आ रहे हैं देखो, A square into A will be A cube plus A square B C, ठीक है ना। इसका पहला एलिमेंट पहले के साथ, दूसरा दूसरे के साथ, A B C plus B C D, ठीक है ना, बी सी डी। ये तो पहला पहली रो आपके पहले कॉलम के साथ, ऐसे दूसरी रो को दूसरे कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करो, देखो कितना आ रहा है। यहां से आएगा देखो A C B plus C D square, ठीक है ना, ए सी बी और सी डी बी, अभी आपका बी के साथ मल्टीप्लाई होगा तो सी डी बी आएगा ना, C D B plus B C B के साथ मल्टीप्लाई होगा, बी सी डी के साथ मल्टीप्लाई होगा, so that is B C D square और प्लस डी क्यूब। तो ऐसा आपके सामने एक एक्सप्रेशन बन जाएगा। क्लियर है? अब देखिए इसके अंदर इन सारी टर्म को एक बार मल्टीप्लीकेशन देख लीजिए। A square B C A के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ए क्यूब और बी सी ए, ए बी सी आएगा यहाँ पर, है ना। ए आपके साथ में इसके साथ मल्टीप्लाई होगा और साथ में आपके पास में सी इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, तो A B C, A B C आएगा यहाँ से, ए बी सी, और साथ में बी डी भी सी के साथ मल्टीप्लाई होगा, बी डी सी के साथ मल्टीप्लाई हो गया, ठीक है। बी सी आपका ए के साथ और ए स्क्वायर ए के साथ। ऐसे दूसरे वाले को चेक कर लो एक बार दोबारा, ए सी मल्टीप्लाई होगा बी के साथ, A C B, A C B और सी डी मल्टीप्लाई होगा बी के साथ, सो सी डी बी आ गया। फिर डी के साथ मल्टीप्लाई होगा B C D, B C multiply होगा डी के साथ, सो बी सी डी और साथ में डी स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा इसके साथ, सो डी क्यूब। तो ये आंसर आएगा हमारा। अब इसमें देखो A cube plus D cube को एक साथ कर दो, A cube plus D cube को एक साथ कर दो, ए बी सी यहाँ पर भी आ रहा है और भी देखो ए बी सी यहाँ पर भी आ रहा है, तो ये आ जाएगा आपके सामने two A B C, to नहीं three time A B C A B C A B C, A C B A B C A B C, कितनी बार आ जाएगा three time A B C. B C D B C D B C D, ये भी आ जाएगा three time B C D, और ये दे रखा है बच्चों आपको कितना, माइनस का एटीन, ठीक है। अब देखो A cube plus D cube को क्या लिख सकते हो बच्चों, A cube plus D cube को लिख सकते हो आप ए प्लस डी का whole cube minus three A D और साथ में आ जाएगा ए प्लस डी, ठीक है ना, माइनस का three A D A plus D. इन दोनों में से देखो बच्चों कुछ कॉमन आ रहा है, A B C three B C D, तो थ्री बी सी कॉमन आ जाएगा यहाँ से, पीछे कितना बचेगा ए प्लस डी और इक्वल टू में आपको कितना दे रखा है माइनस का एटीन। अब देखो ए प्लस डी का मान पता है हमें तीन है, तो ये कितना है ए प्लस डी का मान तीन, तो ये हो जाएगा सत्ताईस माइनस थ्री। ए डी की वैल्यू तो हमें नहीं पता, ए प्लस डी का मान पता है तीन, प्लस थ्री इंटू थ्री ये बन जाएगा नाइन बी सी बराबर माइनस एटीन। तो जैसे मैंने कहा था कि डायरेक्ट आंसर आएगा A D minus B C, ये नाइन ये नाइन, तो नाइन कॉमन आ जाएगा यहाँ से, B C minus A D बराबर कितना आ जाएगा माइनस एटीन माइनस सत्ताईस minus forty five, minus nine से भाग दे दीजिए, so A D minus B C बराबर माइनस साइन कॉमन ले लीजिए और माइनस नाइन से भाग दे दीजिए, तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव, ठीक है। तो जब ज्यादा वेरिएबल होते हैं, कम इक्वेशन होती है, तो आंसर डायरेक्ट आता है ऐसे क्वेश्चन के अंदर, और इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना था। क्लियर है? और ये था आज का आपका लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए, okay, thank you very much.